Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो उम्मीद कर रहा हूं लास्ट लेक्चर आप लोगों ने देख लिया होगा और काफी कुछ चीजें सीखी होंगी biomolecules के बारे में। काफी सारी चीजें समझ में आने लगी होंगी कि biomolecules क्या होते हैं और कैसे होते हैं और कैसे उन्हें एनालाइज किया जाता है। तो NCERT के हिसाब से टोटल 12 टॉपिक है, है ना, 9.1 2 3 4 करके। तो हमने स्टार्टिंग के 3 टॉपिक कवर कर लिए थे। 9.1 जिसमें हमने एनालाइज वगैरह करना सीखा था कि किस तरीके से biomolecules वगैरह को हम लोग निकालेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। 9.2 एंड 9.3 भी कवर हो गए थे। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे 9.4 से, that is protein, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं प्रोटीन से, है ना। NCERT टफ लगती है, अब आसान लगेगी। ओके, स्टार्ट करें। चलो आ जाओ इधर पे, ध्यान दो क्या बोल रहा है ये। प्रोटीन्स आर पॉलीपेप्टाइड। देखो पहली लाइन में फंसा दिया उसने, प्रोटीन्स आर पॉलीपेप्टाइड बोल दिया उसने। अब पॉलीपेप्टाइड क्या होते हैं? पॉलीपेप्टाइड बच्चों को समझ में नहीं आता कि पॉलीपेप्टाइड्स क्या है, ठीक है। एक नाम बोल दिया उसने पॉलीपेप्टाइड। एक्चुअली देखो बच्चों होता क्या है, अमीनो एसिड स्ट्रक्चर याद है? रोको रोको वीडियो रोको, पलटो जाओ, देखो अमीनो एसिड का स्ट्रक्चर कैसा था, वही बनाने जा रहा हूं मैं। अगर वो याद नहीं होगा तो ये समझ में नहीं आएगा। अमीनो एसिड को देखते हैं, ठीक है। कैसा था अमीनो एसिड, याद आ गया? सी, यहां पर क्या था, ओ ओ एच हुआ करता था। कार्बोक्सिलिक एसिड है, ऊपर क्या होता था, NH2, एक H और R होता था। क्लियर है? अब देखो क्या करता हूं मैं समझाने के लिए, इसको जो कार्बोक्सिलिक एसिड है इसको थोड़ा खोल देता हूं मैं। लिख सकता हूं ऐसा कार्बोक्सिलिक एसिड को, ओके लिख सकते हैं। एक और अमीनो एसिड लेते हैं, इस बार इसका यहां पर H है ना, NH2, NH2 वाले पार्ट को मैंने यहां लिखा C C O O H, एक तरफ R कर लिया, एक तरफ H कर लिया। अब इसको ही मैं खोल देता हूं, ये रहा H और ये रहा H। अब देखो होता क्या है, दो अमीनो एसिड जब आपस में कंबाइंड होते हैं तो एक का कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप और एक का अमोनिया का मतलब अमीन का H, ये दोनों वाटर मॉलिक्यूल बनके यहां से निकल जाएंगे और मेरे पास जो बॉन्ड है एक बॉन्ड बनके तैयार होता है, ठीक है ना। ये जो बॉन्ड है, जो यहां बॉन्ड बनके तैयार हो गया है बच्चों, देख पा रहे हो, ये जो बॉन्ड है ये बॉन्ड कहलाता है पेप्टाइड बॉन्ड। क्लियर? ये बॉन्ड क्या कहलाता है? ये बॉन्ड कहलाता है पेप्टाइड बॉन्ड। क्लियर? अब दो अमीनो एसिड के बीच में एक पेप्टाइड बॉन्ड, तीन के बीच में दो होंगे। और जो प्रोटीन होता है बच्चों, कम से कम कम से कम दस हजार अमीनो एसिड आपस में जब कंबाइन करते होते ट्वेंटी अमीनो एसिड हैं, लेकिन वही बार बार रिपीट होते हैं, एक खास सीक्वेंस में रिपीट होते हैं, ठीक है। रिपीट होते होते जब ये बॉन्ड बार बार बनते हैं तो ये एक पेप्टाइड बॉन्ड हुआ, ये एक पेप्टाइड बॉन्ड हुआ, दस हजार जुड़ेंगे तो नौ हजार नौ सौ निन्यानवे पेप्टाइड बॉन्ड बन जाएंगे। तो क्या कहा जाएगा उसको? पॉलीपेप्टाइड कहा जाएगा। क्लियर हुआ पॉलीपेप्टाइड क्या होते हैं? तो प्रोटीन को इसीलिए हम लोग, क्योंकि उसके अंदर ढेर सारे पेप्टाइड बॉन्ड होते हैं, इसीलिए हम उसको पॉलीपेप्टाइड भी कह देते हैं। क्लियर? क्लियर हो गया? दे आर लीनियर चेन्स। देखो मैंने बताया ना, ये चेन एक, फिर अगली, फिर अगली, फिर अगली, एक चेन बनती चली जाएगी। लीनियर का मतलब हो गया स्ट्रेट, ये एक स्ट्रेट चेन होती है किसकी? अमीनो एसिड की। देखो वही बात बोल रहे हैं NCERT है ना, अमीनो एसिड जुड़ते चले जा रहे हैं। तो ये लाइन क्लियर हुई। लिंक्ड बाय पेप्टाइड बॉन्ड, किससे जुड़े होते हैं? Peptide bond as shown in figure 9.3, पीछे दिखा रखा है, उसको हम बाद में डिस्कस करेंगे, फिलहाल इसको यहां से समझ लेते हैं, ठीक है। ओके, आगे आते हैं हम लोग। क्या कह रहा है ये फिगर 9.3 चेक कर सकते हो, देखें जरा कहां है फिगर 9.3। ओहो ये ठीक है ना, ये डायग्राम ग्लाइकोजन नहीं, बैक आते हैं 9.3 I think back side में, यहाँ पे नहीं, वो हट गया, ठीक है। आगे आते हैं अब, ठीक है। 9.3 चेक करोगे वहां पे तुमको ये डायग्राम मिल जाएगा। आगे आते हैं, each protein is a polymer, ठीक है। पॉलीमर मैं पहले डिस्कस कर चुका हूं, नहीं किया कि कर दिया है, ठीक है। पॉलीमर ऑफ अमीनो एसिड, इस लाइन का मतलब समझ लो जिन लोगों को इसका मतलब नहीं पता है। पॉलीमर का मतलब क्या होता है, ठीक है, आओ देखते हैं पॉलीमर का मतलब क्या है। जैसे बच्चों मैं क्या बोल रहा हूं, ये देखो मैं कह रहा हूं मेरे पास छोटी छोटी रिंग्स हैं, क्या है? रिंग्स, है ना, छोटी छोटी मेरे पास रिंग्स हैं, एक दो तीन चार पांच, ये क्या है? छोटी छोटी रिंग्स हैं। अब मैं कहूंगा ये क्या है, कोई बच्चे कहेंगे रिंग, कोई बच्चा हिंदी में कहेगा तो छल्ला कह देगा। अब मैंने क्या किया, इन्हीं रिंग को आपस में पिरो दिया, एक के अंदर एक, क्या कर दिया इनको, एक के अंदर एक पिरो दिया। अब ये क्या बन गई, बच्चे लोग कहेंगे सर ये तो चेन बन गई। भैया चेन बनी किसकी है ये ये चेन किसकी बनी है? रिंग की तो चेन बनी है, पर इसको फिर चेन क्यों नहीं बोल रहे हो, बहुत सारी रिंग्स क्यों नहीं बोल रहे हो? एक नाम पड़ गया चेन, आपस में जुड़ गई है, ठीक है। तो ये जो रिंग्स हैं, इन रिंग्स को हम लोग क्या बोलते हैं? मोनो मतलब सिंगल मर, क्या बोलेंगे इनको? मोनोमर बोलेंगे, ठीक है। और जब मोनोमर आपस में जुड़ करके एक नया प्रोडक्ट बना लेते हैं, अब ये चेन और रिंग में अंतर है, ठीक है, ये कुछ नया प्रोडक्ट बन गया तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? पॉलीमर कहेंगे।
इसको हम लोग क्या कहेंगे? पॉलीमर कहेंगे। बात समझ में आ रही है? तो पॉलीमर और मोनोमर में बात बिल्कुल क्लियर होगी होगी कि पॉलीमर क्या है और मोनोमर्स क्या होते हैं। इसी तरीके से अमीनो एसिड एक मोनोमर है, बार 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 जुड़ता चला जा रहा है और पॉलीमर क्या बना? प्रोटीन। तो मैं लिख सकता हूं अमीनो एसिड क्या है? मोनोमर, उससे बार बार पॉलीमराइज हो रहे हैं, बार बार वाटर मॉलिक्यूल निकल रहा है, तो क्या बन जा रहा है? प्रोटीन बन जा रहा है। क्लियर है बातें? ठीक है, आगे चलें। क्या कह रहा है ये समझ लो आप। Each protein is a polymer of amino acid, ये बात क्लियर हो गया। प्रोटीन क्या है? पॉलीमर है, यानी कि बड़ी चीज है, किसकी बनी हुई है? अमीनो एसिड की, यानी कि उसके अंदर बार बार अमीनो एसिड रिपीट हुए हैं। As there are 20 types of amino acid, मैंने बताया यहां पर कुल मिला के कितने अमीनो एसिड है? मात्र 20, ठीक है ना। Example alanine, cysteine, proline, tryptophan, lysine. Discuss कर चुके हैं हम लोग इसके बारे में, अमीनो एसिड के बारे में लास्ट लेक्चर में, ठीक है। अगर भूल गए हो या दिमाग में नहीं आया, वीडियो पॉज करो और अमीनो एसिड वाला पार्ट को फटाफट NCERT में चेक करो, ठीक है ना। ओके, अब protein is a heteropolymer and not a homopolymer. Heteropolymer है, ठीक है ना। हेट्रोपॉलीमर मतलब क्या होता है? एक होमोपॉलीमर क्या होता है? एक ही चीज बार बार जब रिपीट होगी, एक ही अमी-, मान लो एक ही अमीनो एसिड बार बार रिपीट हो जाता तो वो क्या कहलाता? होमो। अब यहां पर 20 टाइप्स हैं, हर बार एक नया अमीनो एसिड लग जाता है, तो क्या हो गया ये? हेट्रोपॉलीमर। ये बात क्लियर हुई? हेट्रो मतलब डिफरेंट, होमो मतलब सेम। क्लियर है? हेट्रोपॉलीमर, होमोपॉलीमर। तो ये अगेन क्वेश्चन आ गया, प्रोटीन क्या है? हेट्रोपॉलीमर है कि होमोपॉलीमर है? ओके, तो देखते हैं क्या बोल रहा है आगे। Protein is a heteropolymer. A homopolymer has only one type of monomer. हम यहां चेन में कह सकते हैं ये जो मेरी चेन है ये एक होमोपॉलीमर है, ठीक है ना। एक ही टाइप का मोनोमर बार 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 अटैच होता है। मोनोमर क्लियर हो गया ना? कोई भी चीज हो सकती है जो जुड़ करके बाद में एक बड़ी चीज बन जाती है, उसको पॉलीमर बोलते हैं, जो बड़ा बन जाता है। ओके ठीक है, क्या कह रहा है? One type of monomer repeating n number of times. Homopolymer में एक ही मोनोमर, एक ही मोनोमर बार बार रिपीट होता है एन नंबर ऑफ टाइम, ठीक। This information about the amino acid content is important as later in your nutrition lessons. क्या रहा है ये जो इंफॉर्मेशन यहां दे दी इन लोगों ने, आगे जाकर के लेटर मतलब बाद में तुम्हारा जो न्यूट्रिशन वाला लेसन है उसमें ये क्या करेगा, तुमको हेल्प करेगा। ओके, कि प्रोटीन का अंदर कैसे कैसे बना होता है ये। आगे आते हैं, क्या बोल रहा है ये, you will learn that certain amino acids are essential. अब देखो यहां पे ब्रेक कर लो, अमीनो एसिड दो टाइप के होते हैं, एसेंशियल और नॉन एसेंशियल, ठीक है। जो अमीनो एसिड है, ठीक है, एक पेज ब्रेक कर लेते हैं, ले लेते हैं आगे। ओके, जो अमीनो एसिड है इसको खोल देते हैं। जो अमीनो एसिड है, ठीक है, क्या है अमीनो एसिड है, ये दो टाइप से होते हैं, इसेंशियल, इसेंशियल मतलब जो जरूरी है, नॉन इसेंशियल मतलब जो जरूरी नहीं है। जरूरी नहीं है मतलब क्या ये हमको नहीं चाहिए क्या? बिल्कुल चाहिए। नॉन इसेंशियल इसलिए जरूरी नहीं है, हमारी बॉडी इसको खुद बना लेती है। लिख लो, ठीक है ना, हमारी बॉडी मेक इट इटसेल्फ, वो खुद से बना लेती है इसको। अच्छा, जो इसेंशियल होते हैं हम लोग यूरिन वगैरह करते रहते हैं और ये हमारी बॉडी से क्या होते रहते हैं, फिल्टर होते रहते हैं, तो हमारी बॉडी में इनकी कमी हो जाती है। तो कहां से पूर्ति आएगी इनकी? ये आते हैं थ्रू डाइट, यानी कि हमारी बॉडी इन्हें नहीं बना पाती है ना। लिख सकते हैं हमारी बॉडी नहीं बनाती इनको। अगर नहीं बना सकती है तो ये आते कहां से हैं? ये आते हैं थ्रू डाइट। जो हम खाना खाते हैं ये उस खाने से हमारे शरीर में पहुंचते हैं। बात समझ में आ रही है? तो इसेंशियल कौन हो गए? जिनको हमारी बॉडी बना नहीं पाती है डाइट के थ्रू, यानी जो खाना खाते हैं उसके थ्रू हमारी बॉडी में जाता है। और नॉन इसेंशियल कौन हो गए? जिनको हमारी बॉडी बना सकती है, वो हमारे लिए इतना इसेंशियल नहीं रहे। तो ठीक है, क्या कह रहा है, अब यहां से मार्क कर लेना है। Uh, that certain amino acids are essential for our health and they have to be supplied through our diet. वो जो इसेंशियल है वो हमारी डाइट के थ्रू हमारी बॉडी में जाते हैं। Hence dietary proteins are the source of essential amino acid. Dietary protein यानी कि जो हम खाने में प्रोटीन खाते हैं वो सोर्स है किसकी? इसेंशियल अमीनो एसिड की, यानी कि खाने के द्वारा जो अमीनो एसिड हमारी बॉडी में जा रही है उनको हम लोग इसेंशियल अमीनो एसिड कहेंगे। Okay, therefore amino acid can be essential और नॉन एसेंशियल। देखो यहां तोड़ दिया इसने, इसीलिए अमीनो एसिड इसेंशियल और नॉन एसेंशियल हो सकते हैं। The latter are those which our body can make, ठीक है ना। लेटर, इस लेटर का मतलब बाद वाला, बाद वाला कौन? इन दोनों में बाद में कौन है? ये वाला बाद में है। The latter are those which our body can make, ये वो हैं जो हमारी body, are those which our body can make, जो हमारी बॉडी बना लेती है। While we get essential amino acid through our diet food, बल इस, और जबकि जो इसेंशियल अमीनो एसिड है वो कहां से मिलते हैं? थ्रू our diet, वो हमको हमारी डाइट से मिलते हैं, यानी कि हमारे खाने से मिलते हैं। प्रोटीन्स, ये कहानी यहां पे खत्म हो गई, यहां से स्टार्ट हुई। किसकी कहानी स्टार्ट हुई यहां से लेके यहां तक? इसेंशियल एंड नॉन एसेंशियल की कहानी स्टार्ट हुई, इसेंशियल एंड नॉन एसेंशियल की। Proteins carry out many function in living organism, ठीक है, प्रोटीन बहुत सारे काम करते हैं, हम जानते हैं, हमारा hair, skin, antibodies, hormones, enzyme, सब कुछ तो किसकी है? प्रोटीन की ही है।
Proteins carry out many function in living organism, some transport nutrients across cell membrane, some fight infection, मैंने बताया एंटीबॉडीज, ठीक है, ठीक है, some are hormones, some are enzymes. तो ये यहां पर हम लोग देख सकते हैं प्रोटीन्स के फंक्शन लिखे हुए हैं, ठीक है ना। Some proteins and their function, उसका एक चार्ट भी दे रखा है। प्रोटीन का नाम कोलेगन है, इंटरसेलुलर ग्राउंड सब्सटेंस, यानी कि जो इंटरसेलुलर, जो हमारे सेल्स के बीच में जो सब्सटेंस भरा होता है ताकि वो खाली खाली ना रहे, वो क्या होता है, कोलेगन होता है। ट्रिप्सिन एक एंजाइम है, इंसुलिन एक हार्मोन है, ये सब क्या है, प्रोटीन्स है। एंटीबॉडी भी प्रोटीन्स होती है जो फाइट करती है अगेंस्ट इन्फेक्शियस एजेंट, यानी कि हार्मफुल बैक्टीरिया वायरस से हमको लड़ने में हेल्प करती है। रिसेप्टर्स, रिसेप्टर प्रोटीन्स वो होती है जब कोई सिग्नल आता है तो उससे ये क्या करती हैं, पकड़ती हैं। जैसे कि स्मेल, स्मेल को जब हम सूंघ पा रहे हैं, वहां जो सूंघने की क्षमता है वहां पे भी क्या लगे हुए हैं, जो रिसेप्टर्स हैं जो स्मेल को सूंघ रहे हैं वो भी क्या है, प्रोटीन्स है। और GLUT four enable glucose transport into cell, glucose का ट्रांसपोर्ट सेल के अंदर हो उसको कौन करता है, ग्लूट फोर, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रोटीन है। ये चार्ट टेब, मतलब टेबल तो तुम लोगों को क्या होनी चाहिए, याद होनी चाहिए for NEET point of view. Clear है? चले आगे, यहां पे आ गए प्रोटीन किस किस टाइप, मतलब क्या क्या काम करते हैं हमारी बॉडी में, आगे और भी होंगे, देखते हैं क्या कह रहा है आगे। ओके एटसेट्रा, ठीक है ना। आगे के बाद उसने क्या बोल दिया, एटसेट्रा बोल दिया, यानी कि proteins carry out many functions in living organism such some transport, कुछ ट्रांसपोर्ट करती हैं, कुछ न्यूट्रिएंट्स को लेके जाती हैं, कुछ फाइट करती हैं, जैसे कि uh, वो हो गई एंटीबॉडीज हो गई, कुछ हार्मोन की तरह बिहेव करती हैं और कुछ एंजाइम्स। उम्मीद कर रहा हूं नाइन टेंथ में ये सारे टर्म्स क्लियर कर लिए होंगे, थोड़े बहुत तो आते होंगे, तो जनरल टर्म्स ही अभी हमारे पास, बहुत ज्यादा डिटेलिंग नहीं हो रही है अभी इनकी, ठीक है। आगे बोल दिया एटसेट्रा। टेबल 9.5, ठीक है, उसमें क्या रहा है, टेबल 9.5 पढ़ लो, याद कर लो, इंपॉर्टेंट है। Collagen is the most abundant, again एक क्वेश्चन आ गया, प्रोटीन इन एनिमल वर्ल्ड। जानवरों की दुनिया में सबसे ज्यादा प्रोटीन कौन सा पाया जाता है, कोलेगन, ठीक है। And ruby ribulose biphosphate carboxylase oxygenase, है ना, रुबिस्को, इसको हम लोग पढ़ेंगे जब हम लोग क्या करेंगे, प्लांट का पढ़ेंगे, प्लांट के जो हम लोग वो पढ़ेंगे, क्या कहते हैं, ट्रांसपिरेशन और उनकी फोटोसिंथेसिस वगैरह पढ़ेंगे, तो वहां पर ये एंजाइम का जिक्र आएगा। Is the most abundant protein in the whole biosphere, पूरे ब्रह्मा ब्रह्मांड तो नहीं कहेंगे, बायोस्फीयर मतलब ब्रह्मांड नहीं है, बायो मतलब जो हमारा लिविंग स्फीयर है जहां पर हम लोग रहते हैं, बायो मतलब लिविंग, वो गोला जहां पर जीवन है, उस गोले में, है ना, उस गोले में सबसे ज्यादा जो प्रोटीन पाया जाता है वो रुबिस्को है। एनिमल वर्ल्ड में सबसे ज्यादा प्रोटीन जो पाया जाता है वो कौन है, कोलेगन है। क्लियर?
तो प्रोटीन क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? किसका बना होता है? अमीनो एसिड का। अमीनो एसिड पॉलीमर्स हैं, बीच में पेप्टाइड बॉन्ड होते हैं। पॉज करके खटाक से एक बार इसको जो लिखा है बुक के अंदर, देखो मैं फिर से बोलता हूँ, जो मैं लिखवाता चलता हूँ और जिसके मैं हिंदी बता देता हूँ, अगर दिक्कत है तो उसको पॉज करके वीडियो को उसमें उसकी हिंदी भी साथ साथ में लिखते चलो। NCERT में सबसे ज्यादा दिक्कत आती है हिंदी समझने में। अगर NCERT देखो कहानी तो है, ये कहानी की तरह है, नोवेल जैसे हम नोवेल पढ़ते हैं ना, बिल्कुल NCERT वैसी ही है। क्या दिक्कत है, थोड़ी बहुत टर्म्स है वो बताता चल रहे हैं तुम कहानी की तरह खटाक से सारी हिंदी लिखते चलो जिसका जो मतलब नहीं समझ में आ रहा है, उसके बाद फिर रिवाइज करना है बस, क्या तुम्हारा CBSE क्या तुम्हारा NEET, सब हो जाएगा। लेकिन क्या चीज करना है, है ना, पढ़ना पड़ेगा कम से कम 15-20 बार ताकि वो चीज दिमाग में सेट हो जाए। क्लियर है? आओ आगे आते हैं। पॉली कई सारे, सेक्राइड मतलब शुगर, सेक्राइड मतलब शुगर है ना। तो यहां पर क्या होगा, पॉलीसेकेराइड। मैं पहले बता दूं ये कार्बोहाइड्रेट की बात हो रही है, ठीक है। बहुत सारे शुगर, ग्लूकोज को शुगर बोलते हैं, बहुत सारे ग्लूकोज आपस में जोड़ जोड़ के, जोड़ जोड़ के ग्लूकोज मोनोमर, ठीक है, glucose N times of glucose जुड़ेंगे, ये क्या है, मोनोमर है, और क्या बनाएंगे, कार्बोहाइड्रेट। इन्हीं को हम लोग क्या बोल देते हैं, इन्हीं को हम लोग बोलते हैं सैकराइड्स, मतलब पॉलीसैकेराइड्स बोल देते हैं। ये मेरा क्या हो जाएगा इस बार, पॉलीमर, ठीक है। तो मोनोमर और पॉलीमर को बहुत अच्छे से दिमाग में सेट कर लो कि दोनों का मतलब क्या है, मोनोमर से क्या समझना है और पॉलीमर से क्या समझना है। प्रोटीन के केस में मोनोमर अमीनो एसिड। ओके, आगे आते हैं। The acid insoluble pellet also has polysaccharide. Acid insoluble, देखो यहां बोल रहा है एसिड इनसॉल्युबल, बच्चे ने दो दिन बाद किताब पढ़ी, एसिड इनसॉल्युबल ये क्या है, एसिड इनसॉल्युबल याद है किसी को? अरे जो स्टार्टिंग में एक्सपेरिमेंट किया था, गुजड़ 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 पेसल और मोर्टार से, उसमें फिर निचोड़ दिया था, उसमें जो अंदर रह गया था उस क्लॉथ के अंदर जो एसिड इनसॉल्युबल था, मतलब जो सॉल्युबल नहीं हुआ था, याद आ गया? गुड, नहीं याद आया तो पकड़ो। सबसे पहला जो हमने है ना ट्राइक्लोरो एसिटिक एसिड डाल करके जो निकाल के निचोड़ा था, रिटेंटेट फिल्ट्रेट, पॉज करो वीडियो, पहुंचो वहां पर फटाफट। तो पैलेट मतलब जो ठोस चीज होती है उसके लिए वर्ड कई बार पैलेट का इस्तेमाल हो जाता है, पैलेट कई बार पत्थर को भी कह जाते हैं, ठीक है ना। तो कह रहा है एसिड इनसॉल्युबल जो उस कपड़े के अंदर रह गया था, इनसॉल्युबल पार्ट, ठीक है ना, आल्सो हैज पॉलीसेकेराइड, उसके अंदर पॉलीसेकेराइड भी होता है, ठीक है ना। कार्बोहाइड्रेट मैंने मेंशन किया है यहां पर, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कार्बोहाइड्रेट। ये क्लियर हो गया एसिड इनसॉल्युबल, देख लो दिक्कत में आ जाओगे नहीं तो फिर। क्लियर है ना, कहां की बात हो रही है, किसका रेफरेंस लिया जा रहा है, ये स्टार्टिंग में चैप्टर के जो हमने डिस्कस कर रहे थे। ओके, आल्सो हैज पॉलीसेकेराइड, उसके अंदर पॉलीसेकेराइड भी होता है as another class of macromolecule. एक अनदर क्लास होती है मैक्रोमोलिक्यूल, उसके अंदर प्रोटीन पाई गई, अब क्या पाया गया, पॉलीसेकेराइड पाया जा रहा है।
ठीक है, ये भी क्या है, मैक्रोमोलिक्यूल है। ठीक है, मैक्रोमोलिक्यूल हमने डिस्कस किया था, याद आ गया, डाल्टन्स वाला केस है ना, 800 डाल्टन, 1000 डाल्टन। भैया देखो पीछे का ऐसे कैसे काम चलेगा। Polysaccharides are long chain of sugar, मैंने बताया शुगर, ग्लूकोज को शुगर कहते हैं, इनकी लंबी चेन है, मोनोमर है, बार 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 जुड़ेंगे, क्या बना लेंगे, कार्बोहाइड्रेट, इनको शुगर कहते हैं। They are thread, literally a cotton thread. सच में कहें तो ये कॉटन की थ्रेड होती है, माइक्रोस्कोपी जो हमको दिखाई नहीं पड़ रही है। ठीक है, कंटेनिंग डिफरेंट मोनोसैकेराइड, इसके अंदर भी क्या है, अलग-अलग मोनोसैकेराइड होते हैं as a building block. Building block मतलब बिल्डिंग ब्लॉक, बिल्डिंग ब्लॉक देखो कहां से टर्म आया है। तुम्हारा जो घर बना हुआ है उसमें बार-बार कौन सी चीज जुड़ी है, ईंटें, एक के ऊपर एक, एक के ऊपर एक, तो तुम्हारी बिल्डिंग का सबसे छोटा ब्लॉक क्या हो गया, ईंट। तो यहां कार्बोहाइड्रेट का सबसे छोटा ब्लॉक क्या हो गया, ग्लूकोज। तो नाम क्या पड़ गया, बिल्डिंग ब्लॉक। यही सब छोटी मोटी इंग्लिश है जो बच्चों को समझ नहीं आती है, बच्चा कंफ्यूज हो जाता है। तो यानी कि बिल्डिंग ब्लॉक का मतलब क्या हो गया, मोनोसैकेराइड से मिलकर बना है। फॉर एग्जाम्पल, अब आगे एग्जाम्पल दे दे रहा है, तो glucose, carbohydrate, polymer, monomer, clear. यहां से एग्जाम्पल है, ये कहानी यहां खत्म हो जाती है। अब आगे एग्जाम्पल स्टार्ट हो जाएंगे, मार्क कर लिया करो यहां से, यहां से क्या स्टार्ट हो रहे हैं, एग्जाम्पल स्टार्ट हो रहे हैं। बुक में ठीक ऐसे मार्क करते चलो, ठीक है। For example, cellulose is a polymeric polysaccharide consisting of only one type of monosaccharide. ये इंपॉर्टेंट हो गया। सेलुलोज के अंदर केवल एक ही टाइप का मोनोसैकेराइड होता है। सेलुलोज कहां पाया जाता है, सेल वॉल में, ठीक है ना। और वो क्या है, ग्लूकोज है। पहला क्वेश्चन NEET का, ठीक है। Cellulose is a homopolymer. Homopolymer मतलब एक ही टाइप का मोनोमर होगा, ठीक है, इसको हम होमोपॉलीमर भी बोल सकते हैं। अनदर क्वेश्चन पूछ सकता है, सेलुलोज होमोपॉलीमर है, हेटेरोपॉलीमर है, क्या है। Starch is a variant of this but present as a store house of energy in plant tissues, ठीक है। स्टार्च क्या है, वेरिएंट है ऑफ this. किसका वेरिएंट है भैया, किसका वेरिएंट है, पॉलीसैकेराइड का वेरिएंट है, but present as a store house of energy, ठीक है। प्लांट के अंदर ये store house of energy, energy का घर होता है। जितना भी खाना होता है, जैसे हमारी बॉडी में ग्लूकोज ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर होता है, प्लांट में कैसा स्टोर होता है, स्टार्च की फॉर्म में, इन प्लांट टिश्यूज के अंदर। Animal have another variant called glycogen. Animal के अंदर एक दूसरा टाइप का पॉलीसैकेराइड पाया जाता है, इसे हम क्या कहते हैं, ग्लाइकोजन। हम जो ग्लूकोज खा लेते हैं, जैसे कि प्लांट ने फोटोसिंथेसिस करके खाना बनाया, खाना बनाया जितना काम का था यूटिलाइज कर लिया, जो बच गया उसको क्या कर लेगा, स्टोर कर लेगा। जैसे मैं तुमको बताऊं, तुमने खाना खाया सवेरे, ठीक है, वो जितना जरूरत थी इस्तेमाल हो गया, ठीक है। अब मान लो दोपहर में तुम किसी गली में जा रहे हो और कुत्ता पड़ गया पीछे, भागोगे एकदम से, ग्लूकोज चाहिए होगा, एनर्जी कहां से आएगी, जो स्टोर ग्लूकोज होगा। ग्लूकोज किसकी फॉर्म में स्टोर हो जाता है, टूट करके एक पॉलीमर बन जाता है ग्लाइकोजन, ठीक है। जिन लोगों को नहीं पता बता दूं मैं, जो हमारी रोटियों में क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, ये कार्बोहाइड्रेट टूट करके किसमें बदलता है? ग्लूकोज में। जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज होता है वो बदल जाता है ग्लाइकोजन में, और फिर जब वापस, अ, एनर्जी की जरूरत पड़ती है तो ये ग्लाइकोजन वापस टूटता है किसमें? ग्लूकोज में। कहानी समझ में आई? ये कार्बोहाइड्रेट कहाँ था? रोटी के अंदर। किसके फॉर्म में? स्टार्च के फॉर्म में था। वो टूटता है, हमारी बॉडी से तोड़ती है। क्लियर है? आगे आते हैं अब यहाँ पर। ये सारी बातें जो बता रहा हूं दाएं चैप्टर में कहीं ना कहीं मिलेंगी, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं बता रहा मैं, ठीक है ना। बहुत ज्यादा लगे कि सर एक्स्ट्रा बता रहा हूं, कुछ नहीं बता रहा extra. Starch is a variant of this, starch इसका एक वेरिएंट है, ठीक है। आगे देखते हैं क्या बोल रहा है। ग्लाइकोजन भी इसका एक वेरिएंट है। कौन कौन आ गया एग्जाम्पल में? सेल्यूलोज होमोपॉलीमर था, स्टार्च एक आ गया इसका एग्जाम्पल, ग्लाइकोजन इसका दूसरा एग्जाम्पल आ गया, इन्यूलिन तीसरा एग्जाम्पल, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, inulin. Inulin is a polymer of fructose. ये किसका पॉलीमर है? फ्रक्टोज का है ना, ग्लूकोज और फ्रक्टोज है ना। In a polysaccharide chain से ग्लाइकोजन, कह रहा है एक पॉलीसैकेराइड चेन ले लेते हैं, चलो ग्लाइकोजन ले लेते हैं, से glycogen. The right end is called the reducing end. जो उसका राइट एंड होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? Reducing end. And the left end is called the non reducing end, ठीक है ना। राइट एंड को हम लोग क्या कहते हैं? रिड्यूसिंग एंड कहते हैं। लेफ्ट एंड को हम लोग क्या कहते हैं? नॉन रिड्यूसिंग एंड कहते हैं। It has branches as shown in the form of a cartoon figure 9.2, ठीक है। ये देख लेते हैं फिगर यहां पर, ओके, ये देखो ये आ गया direct representative of portion of glycogen, ठीक है। तो जो इसका राइट एंड है वो क्या है हमारे पास, ये छोटा सा पार्ट काट करके दिखा रखा है, ठीक है। ये राइट एंड है, यहाँ पे देख, देख रहे हो ये रिड्यूसिंग पार्ट है, और जो लेफ्ट एंड आता है वो नॉन रिड्यूसिंग पार्ट हो जाता है, ठीक है। और एक कार्टून की तरह शेप में दिखा रखा है, क्लियर है, ओके। तो आगे आते हैं, इट हैज ब्रांचेस, इसकी ब्रांचेस भी होती हैं, यानी कि इसका एक राइट पार्ट रिड्यूसिंग और non reducing. Reducing non reducing मतलब क्या होता है, जो रिड्यूस हो सकता है और जो रिड्यूस नहीं हो सकता है। पता है रिड्यूसिंग नॉन रिड्यूसिंग केमिस्ट्री में चैप्टर नंबर जब आ जाओगे तुम लोग रिडॉक्स रिएक्शन पढ़ रहोगे, वहां पे रिड्यूसिंग नॉन रिड्यूसिंग का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से आएगा, ठीक है। तो रिड्यूसिंग का मतलब क्या होता है, जब कोई हाइड्रोजन पार्ट ऐड हो सकता है या कहीं से हम ऑक्सीजन को हटा सकते हैं, दोनों का मतलब रिड्यूसिंग होता है। क्लियर है? आगे आते हैं, starch forms helical secondary structure. Starch जो होता है ये हेलिकल टाइप का सेकेंडरी स्ट्रक्चर बनाता है। एक प्राइमरी स्ट्रक्चर होता है, प्राइमरी स्ट्रक्चर में क्या मतलब होता है कि कौन सा आ, शुगर किसके बाद लगा हुआ है। सेकेंडरी स्ट्रक्चर मतलब फोल्ड वोल्ड होकर के जो स्ट्रक्चर बनता है ये उस स्ट्रक्चर की बात कर रहा है, ठीक है। ये एक हेलिकल बन जाता है। जैसे कि हम बात को समझने की कोशिश करें, इसमें किसके बाद कौन सी ग्लूकोज लगी हुई है, ठीक है, वो हो गया प्राइमरी, और ये पूरा स्ट्रक्चर सेकेंडरी कहला रहा है, ब्रांच ब्रांच निकली हुई है। इसमें क्या कह रहा है, स्टार्च में ये हेलिकल हो जाता है, ब्रांचेस वगैरह ना निकल करके गोल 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 घूम जाएगा।
The starch I two is blue in colour. Starch और आयोडीन जो होता है ब्लू कलर का होता है, ठीक है, इसीलिए हम लोग आलू के अंदर आयोडीन डाल करके अगर ब्लू कलर आ जाता है तो हम कहते हैं उसके अंदर स्टार्च मौजूद है। आयोडीन टेस्ट जो करते हैं आलू के अंदर डाल के, सब लोगों ने स्कूल में कर रखा होगा, किया है। Cellulose does not contain complex helices and hence can not hold I two. अब वो कह रहा है सेलुलोज भी एक ग्लूकोज वो है, पॉलीसेकेराइड है, स्टार्च भी एक पॉलीसेकेराइड है। क्वेश्चन अराइज हो गया, क्यों स्टार्च ब्लू कलर दे देता है, क्यों सेलुलोज ब्लू कलर नहीं दे रहा है। स्टार्च का जो हेलिकल स्ट्रक्चर है उसके हेलिकल स्ट्रक्चर में यहां पर आकर के आयोडीन फंस जाती है, लेकिन इसमें सेल-, जो सेलुलोज होता है उसका हेलिकल कॉम्प्लेक्स नहीं होता है, तो उसमें आयोडीन आके फंस नहीं पाती है, जिसकी वजह से उसका ब्लू कलर नहीं आता है। तो आया क्वेश्चन समझ में यहां पर, क्यों स्टार्च ब्लू कलर दे रहा है, क्यों सेलुलोज ब्लू कलर नहीं दे रहा है। क्लियर है? तो छोटी मोटी इंफॉर्मेशन दे रखी है यहां पर NCERT में। एक तरह से कई बार क्या होता है, कई सारी इंफॉर्मेशन का कलेक्शन होता है। अगर गौर से देखो तो अगर मैं यहां पे लिख दूं, ठीक है, अगर मैं यहां पे पढ़ने करने बैठ जाऊं तो एक एक पॉइंट, एक पॉइंट स्टार्च का, एक पॉइंट सेलुलोज का, एक पॉइंट, देखा जाए तो कई सारे पॉइंट्स का एक पैराग्राफ बना दिया है। और बच्चा क्या करता है, पढ़ता चला जाता है। तो कई बार क्या होगा, एक पैरा का दूसरा, मतलब एक जो फुल स्टॉप के बाद अगले का कोई लिंक भी नहीं होता है। हर एक लाइन में कुछ एक नई इंफॉर्मेशन डाटा दे दिया, एक तरह से क्या दे दिया है, डाटा, कि अच्छा स्टार्च ब्लू कलर करेगा, ओके, सेलुलोज ब्लू कलर नहीं लेगा, ओके, एक डाटा देते जा रहे हैं। और ये डाटा तुमको क्या करना है, याद करना है। क्या करना है, याद करना है, मजबूरी है। क्लियर है? चले आगे, ओके। तो देखें जरा, ओहो और क्या है इसमें लास्ट में, साइड डायग्राम और एक खत्म। नेक्स्ट आते हैं हम लोग आगे। अब क्या कह रहा है, plant cell walls are made up of cellulose, है ना। प्लांट सेल किसका बना होता है, सेल वॉल, सेल वॉल याद आया, सेलुलोज का होता है। Paper made from plant pulp, है ना। पल्प मतलब एक तरह से हम कह सकते हैं प्लांट का बीज का जो पार्ट जो है ना, टहनी काटो, उसके बीच में जो उसका गूदा टाइप, मतलब ना उसका लकड़ी का मांस निकाल करके उसे गीला कर करके गाढ़ा गाढ़ा बना करके क्या बनाते हैं, पेपर बनाते हैं। And cotton fibre is cellulosic. तो कह रहा है paper made from plant pulp and cotton fibre is cellulosic. जो पेपर बना होता है किसका, प्लांट के पल्प का, यानी कि प्लांट से बना हुआ है एक तरह से समझ लो। एंड कॉटन फाइबर, ये कॉटन फाइबर तो कॉटन है, वो तो धागा कहां से आया, प्लांट से आया हुआ है। ये क्या होते हैं, सेलुलोसिक होते हैं। देखो मैंने कहा ना, हर लाइन में एक डाटा दे रहा है, हर लाइन में क्या कर रहा है, एक डाटा दे रहा है। तो plant cell wall made of cellulose, पता है सबको ये बात, एक डाटा हो गया है ना। कहां पढ़ा था, याद है कहां पढ़ा था बताओ जरा। सेल, है ना, the structure unit of life, है ना, द सेल जो चैप्टर था उसमें पढ़ा था हम लोगों ने ये। Paper made from plant pulp, एक नया डाटा दे रहा है, ठीक है। पेपर जो मेड फ्रॉम, जो बनाए जाते हैं प्लांट के पल्प से और कॉटन फाइबर। देखा मैंने क्या कहा, हर एक लाइन को अगर तुम एक अलग अलग लाइन करके लिखो तो कई सारी लाइनों का ना जोड़ है ये, तो इसको तोड़ तोड़ के एक एक लाइन को ध्यान से करना है हमको, ठीक है ना। फिर क्या कह रहा है, there are more complex polysaccharides in nature, कह रहा है इससे भी ज्यादा कॉम्प्लेक्स जो हमने पढ़ लिया अभी तक, ठीक है ना, उससे भी ज्यादा कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड नेचर में मौजूद है, ठीक है। They have as building blocks, ठीक है, उन they have as building blocks, उनके अंदर जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं क्या क्या है, amino sugars and chemically modified sugar. उसके अंदर अमीनो और शुगर का कॉम्बिनेशन और केमिकली मॉडिफाइड शुगर, कुछ शुगर जो मॉडिफाइड हो जाती हैं जैसे कि ग्लूकोसामाइन, एन एसिटाइल गैलेक्टोसामाइन और एटसेट्रा। तो कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड की बात कर रहा है, उनके अंदर बिल्डिंग ब्लॉक यानी किससे मिलकर बने होंगे वो, ये उनकी बात कर रहा है, amino sugar and modified sugar, ठीक है। एक्सोस्केलेटन, अब एक नई कहानी यहां से कर दी इन्होंने, वो कहानी प्लांट की खत्म कर दी, एनिमल पे आ गए। Exoskeleton of arthropods for example have a complex polysaccharide. अब कहना चाह रहा है ये कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड पाया कहां जाता है, तो कह रहा है आर्थ्रोपोड, पता ना फाइलम में पढ़ा था हमने, जिनके जॉइंटेड लेग जैसे कि कॉकरोच वगैरह, ठीक है। For example have a complex polysaccharide called chitin. इनके पास क्या होता है, काइटिन होता है complex polysaccharide. Okay, these complex polysaccharides are mostly homopolymer. ये कैसे हैं, होमोपॉलीमर। तो हेडिंग क्या डालोगे, एक हेडिंग डालोगे कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड, ये रही हेडिंग। इसके कैरेक्टर क्या क्या हैं, इनके बिल्डिंग ब्लॉक कौन है, amino sugars and chemically modified sugar, कौन कौन, glucosamine and acetyl galactosamine. Clear है? एग्जाम्पल बताओ, एक्सोस्केलेटन ऑफ आर्थ्रोपोड, कॉकरोच के ऊपर करते हो कट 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 आवाज आती है ना, हार्ड होता है वो, ठीक है। किसका बना होता है ये, काइटिन का। ये कैसे होते हैं, पॉलीमर होते हैं। तो यहां से लेके यहां तक कॉम्प्लेक्स पॉलीसैकेराइड की बातें हुई हैं, हर पैरा में कुछ नई बातें सिखा रहा है वो। क्लियर है? चले आगे, न्यूक्लिक एसिड, ठीक है। न्यूक्लिक एसिड जो हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में डीएनए के बारे में डिस्कस किया था, याद है, भूल गए, कॉपी डाउन किया था उसे, डीएनए तीन पार्ट, ठीक है ना। उस डीएनए का जो सबसे लास्ट में जो पार्ट बना था न्यूक्लियोटाइड, ठीक है ना, यानी कि हम कह सकते हैं जो हमारा डीएनए है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। ओके, आओ देखते हैं। The other type of macromolecule, एक और टाइप का मैक्रोमोलिक्यूल है, ठीक है। न्यूक्लिक एसिड जो मैं अभी बात बता रहा था, जो लास्ट में एक पार्ट था न्यूक्लियोटाइड, उसी को बार बार बनने करके क्या बनता है, डीएनए बनता है। तो डीएनए हमारे पास क्या है, न्यूक्लिक एसिड है। ये भी एक क्या है, मैक्रोमोलिक्यूल है।
The other type of macromolecule that one would find in the acid insoluble fraction, that one would, है ना, तो क्या कर रहा है, एक और टाइप का मैक्रोमोलिक्यूल है जिसको कोई फाइंड कर सकता है किसमें, एसिड इनसॉल्युबल फ्रैक्शन में। फिर वही बात आ गई, एसिड इनसॉल्युबल फ्रैक्शन याद आ गया, good. Of living tissue is the nucleic acid. Nucleic acid is nothing but the DNA. These are poly, poly, poly मतलब बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड्स। याद आया न्यूक्लियोटाइड? नहीं आया? फिर से दिलाता हूं, शुगर प्लस नाइट्रोजन बेस क्या बनता है? न्यूक्लियोसाइड। इसमें जब क्या जुड़ जाएगा? फॉस्फेट, तो क्या बना के दे देता है ये? न्यूक्लियोटाइड। जाओ जाके लेक्चर उसको रिपीट करो, या फिर रिपीट नहीं करना तो जो मैंने लिखवाया था उसको एटलीस्ट कॉपी तो कर लो, ठीक है ना। ये तुम्हारा ट्वेल्थ में भी बहुत काम आएगा, ये, ये पता होना चाहिए। तीन पार्ट होते हैं डीएनए के, दो पार्ट मिलते हैं न्यूक्लियोसाइड, फिर एक और पार्ट मिल जाता है फॉस्फेट, तो बन जाता है न्यूक्लियोटाइड। और न्यूक्लियोटाइड बार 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 जुड़ जुड़ के क्या बनाते हैं? डीएनए। और डीएनए को हम लोग क्या कहते हैं? न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। क्लियर हो गया? पॉलीन्यूक्लियोटाइड, ये टर्म क्लियर हो गया। जैसे कि पॉलीपेप्टाइड था, पॉलीसेकेराइड था, वैसे ये टर्म आ गया क्या? पॉलीन्यूक्लियोटाइड, ठीक है। Together with polysaccharide and polypeptide, ठीक है ना, these comprise the true macromolecule, macromolecular fraction of any living tissue और सेल। टुगेदर विद पॉलीसेकेराइड और पॉलीपेप्टाइड के साथ मिलके, टुगेदर विद these comprise, ये बनाते हैं ट्रू मैक्रोमोलिक्यूलर फ्रैक्शन। उस कपड़े के अंदर जो वाकई में कोई मैक्रोमोलिक्यूलर है तो वो ये तीन है किसी भी लिविंग टिश्यू के अंदर, है ना। किसी भी लिविंग टिश्यू के अगर कोई मैक्रोमोलिक्यूल है तो वो यही तीन है, है ना। लिपिड के साथ खेल हो गया था, वो वेसिकल बना लेता था, एक्चुअल में मैक्रोमोलिक्यूल नहीं था वो। क्लियर है बातें? ये बात समझ में आ रही है? ठीक है। देखो जो चीज क्लियर नहीं है उसको क्या करना है, उसको पीछे जाना है, पन्ने पलटने हैं। जहां पन्ने पे जैसे मैं लिखवाता चल रहा हूं, तुम लोग भी ये जो स्पेस बचा हुआ है, है ना, यहाँ पर थोड़ा थोड़ा लिखते चलो बच्चों, वरना काम नहीं होगा थोड़ा सा, है ना। जो चीज अगर नहीं समझ में उसकी हिंदी लिख लो, ठीक है ना। जैसे मान लो ये लाइन है, किसी को टफ लग रही है तो लिख लो कि मैक्रो, न्यूक्लिक एसिड, पॉलीसेकेराइड और पॉलीपेप्टाइड के साथ मिलकर मैक्रोमोलिक्यूल होते हैं किसी भी लिविंग टिश्यू या सेल के। अगर कोई लाइन नहीं आती है तो उसके बारे में लिख लेना, ठीक है। For nucleic acid the building block is a nucleotide. देखो अगर वाला, वो वाला लास्ट वाला लेक्चर में न्यूक्लियोटाइड को समझ लिया है तो ये हलवा हो गया फिर न्यूक्लिक एसिड। अगर उसको नहीं समझा है फिर दिक्कत है, ठीक है ना। तो फिर से वर्ड आ गया बिल्डिंग ब्लॉक, यानी कि न्यूक्लिक एसिड किससे मिलके बना हुआ है? न्यूक्लियोटाइड से। बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड बार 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 जुड़ते हैं और क्या बनाते हैं? न्यूक्लिक एसिड बनाते हैं, ठीक है ना।
A nucleotide has three chemically distinct component, उसके पास तीन अलग अलग कंपोनेंट होते हैं, हमने डिस्कस किए थे। One is a heterocyclic compound, जो हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड था जिसको हम शुगर कहते थे, याद आया? नहीं याद आया, अब याद आ जाएगा, CH2OH है ना, ये heterocyclic compound. The second one is a monosaccharide and the second is a monosaccharide, okay sorry monosaccharide. ये बात होगी किसकी? शुगर की बात होगी, हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड यानी कि यहां पर ये बात कर रहा है, and third is phosphoric acid. Heterocyclic compound की यहां पे जो बात कर दी है ये भी सही है स्ट्रक्चर, कोई दिक्कत नहीं है। हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड की यहां बात कर रहा है, मेरे पास कौन है? आ, नाइट्रोजन बेसिस की। यहां किसकी बात कर रहा है ये? नाइट्रोजन बेसिस की, क्योंकि यहां पे जो मोनोसैकेराइड की बात कर दी है वो आ गए हमारे शुगर, डीऑक्सीराइबोज जो मैंने स्ट्रक्चर बनाया था, ठीक है ना। देखो मोनोसैकेराइड में कौन आ जाएंगे? ये शुगर आ गया मेरे पास, है ना। ये स्ट्रक्चर याद नहीं रखना तुम लोग, जस्ट मैं बता देता हूं। इसको हम लोग क्या कहते हैं? डीऑक्सीराइबोज। क्या नाम है इसका? डीऑक्सीराइबोज। अगर इस स्ट्रक्चर में OH यहां पे भी लगा हो, OH अगर यहां पे भी लगा हो तो उसको मैं क्या बोलता हूं? राइबोज बोलता हूं। क्या बोलता हूं? राइबोज। राइबोज किसमें होता है? राइबोन्यूक्लिक एसिड आरएनए में पाया जाता है, ठीक है। डीऑक्सीराइबोज किसमें पाया जाता है? डीएनए में पाया जाता है, ठीक है ना। बात समझ में आ रही है? डीऑक्सीराइबोज डीएनए में पाया जाता है। क्लियर है बातें? अब देखो तीसरा क्या होता है? फॉस्फोरिक एसिड, जिससे निकल के क्या आता है? PO4, है ना, H2PO4 phosphoric acid, okay. और फॉस्फेट, उसको फॉस्फोरिक एसिड कह लो या फॉस्फेट कह लो, बात एक ही है। इन तीन के बारे में मैंने जिक्र किया था, याद है? डीएनए तीन कंपोनेंट होते हैं, पिछली बार बनाया था, है ना, शुगर, नाइट्रोजन बेस और फॉस्फेट ग्रुप। वही देखो, वही सारी बातें कर दी जब हमने वहां डिस्कस करी थी उसके चक्कर में, यहां पे भी करनी पड़ी। क्लियर है? हो गया मजेदार चीज। कहानी है, देखो बायो तो एकदम कहानी है, डरना नहीं बायो से, लेकिन हाँ बायो सिर्फ एक चीज करनी पड़ती है, चीजों को बार बार। अब अगर ये लाइन याद ना हो रही हो रही हो तो क्या करोगे, यहां से लेके यहां तक एक लाइन पढ़ो, बस फुल स्टॉप, रुक जाओ, सोचो कि आगे कुछ है ही नहीं, उसको लिख लो कुछ अलग से, धीरे धीरे करके याद होंगी लेकिन चीजें, ठीक है ना। ओके, अजय क्या, क्या कह रहा है, as you notice in figure 9.1, तुमने फिगर 9.1 में नोटिस किया, the heterocyclic compounds in nucleic acids are the nitrogenous bases. Heterocyclic कौन है? हेटेरोसाइक्लिक बात की मैंने, कौन है heterocyclic compound? Nitrogen bases. Name adenine, guanine, uracil, cytosine, thymine. Last lecture में पूरा डिस्कस किया है, लास्ट लेक्चर, ठीक है ना। Adenine guanine are substituted purines, ये प्यूरिन्स होती हैं, while the rest are substituted pyrimidine. बाकी दो क्या है? पायरिमिडीन्स होती हैं, बाकी तीन। The skeletal heterocyclic ring is called the purine and pyrimidine respectively. जो उसके अंदर हेटेरोसाइक्लिक रिंग होती है उन रिंग को कहा जाता है प्यूरिन्स एंड पायरिमिडीन, ठीक है ना। The skeletal heterocyclic ring is called purines and pyrimidine respectively. The sugar, एक कहानी ये हो गई, किसकी बात कर दी इसने? नाइट्रोजन बेस की कहानी यहां तक ले आया ये। फिर बात कर दी इसने किसकी शुरुआत कर दी? शुगर की। Sugar found in polynucleotide is either ribose, either ribose, क्या अंतर है, यहाँ पे OH होता है। अब मोनोसैकेराइड पेंटोज, ये क्या है? पेंटोज है, और two deoxyribose, two dash deoxyribose है ना, डीऑक्सीराइबोज, तो या फिर ये क्या होगा? डीऑक्सीराइबोज होगा। क्लियर है? Okay. A nucleic acid containing deoxyribose is called deoxyribonucleic acid, DNA। अभी बताया मैंने, जिसके अंदर ये पाया जाता है उसको डीएनए कहते हैं, जिसके अंदर राइबोज पाया जाता है उसको हम आरएनए कहते हैं। बच्चों बड़े ध्यान से, अगर पहली बार पढ़ रहे हो तो बड़े ध्यान से यहाँ पॉज करके सारी कहानी को ना जरा सा अलग अलग करके दिमाग में कैटेगराइज करके डालना, ठीक है, वरना उड़ जाएगा सारा ऊपर से, कोई टीचर नहीं बता पाएगा फिर, ठीक है। कितना भी कोशिश करो ये उड़ ही जाना है, ठीक है। फिर जिसको नहीं पता फिर बता रहा हूं मैं, ये डीएनए के तीन कंपोनेंट पिछले वाले लेक्चर के कर लेना, ठीक है ना। और ये सारी बातें जो हमने वहां डिस्कस करी सारी बातें यहां आ गई हैं। बात समझ में आ रही है? इसको तोड़ करके थोड़ा सा ग्राफिकली कर लोगे कि अच्छा ये इसका, ये इसका, ये इसका, जो मैंने लास्ट लेक्चर में ग्राफ पूरा बना दिया था ना, टेबुलेट कर दिया था पूरा, वैसा ही कर लोगे इसको तो एकदम आसानी से समझ में आएगा। क्लियर है? न्यूक्लिक एसिड खत्म। तो क्या था? कुछ नहीं था इसमें। अब बात करते हैं हम लोग प्रोटीन के स्ट्रक्चर की। प्रोटीन का तो काम हो गया, प्रोटीन पढ़ लिया, अमीनो एसिड होता है, उसको किससे बना होता है? पॉलीपेप्टाइड, उसके अंदर लिंक होता है, बॉन्ड होता है। बात कर रहे हैं स्ट्रक्चर की उसकी, ठीक है। स्ट्रक्चर की बात करूं मैं अगर, तो बच्चों यहां पे एक चीज हम समझने की कोशिश करेंगे कि जो प्रोटीन होता है उसको हमने चार चार भाग में तोड़ा हुआ है, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी और क्वाटरनरी। अब क्या है ये प्राइमरी प्रोटीन क्या है, सेकेंडरी प्रोटीन क्या है, टर्शरी प्रोटीन क्या है, क्वाटरनरी प्रोटीन क्या है। मोटा मोटा एक चीज बता दूं मैं, प्रोटीन का जो स्ट्रक्चर अगर तुम एक्चुअल में देखोगे तो प्रोटीन हमारे पास कुछ ऐसी होती है। तुम कहोगे सर ये क्या बना रहे हो, हाँ ऐसी होती है प्रोटीन, ठीक है। प्रोटीन को हम लोग एक ऊन का गोला समझ सकते हैं। क्या समझ सकते हैं? ऊन का गोला। अब प्रोटीन बनी किसकी है हमको बहुत अच्छे से पता है, प्रोटीन बनी हुई है किसकी? Amino acid. मान लो पहले एक लगा हुआ है, फिर दो लगा हुआ है, फिर कोई तीसरा लगा हुआ है, फिर कोई चौथा लगा हुआ है। तो हम लोग जब इस प्रोटीन को ऐसा इमेजिन करो, पूरा खोल दिया इस तरीके से, और हम देख रहे हैं अच्छा पहले तुम लाइसिन लगे हुए, फिर फिनाइल लगे हुए हो, फिर तुम लगे हुए हो, फिर तुम लगे हुए हो। ये जो हम सीक्वेंस चेक कर रहे हैं कि किसके बाद कौन सा अमीनो एसिड लगा हुआ है, ये जो हम स्टडी चेक कर रहे हैं सीक्वेंस की, वो जो सीक्वेंस होता है, वो जो स्टडी कर रहे हैं, वो कहलाता है प्राइमरी स्ट्रक्चर। क्लियर है बात? उसको हम लोग कहते हैं इसका सबसे बेसिक स्ट्रक्चर, किसके बाद कौन लगा हुआ है। फिर अगर हम इसको छोड़ दें तो अपने आप क्या होने लगता है, ट्विस्ट होने लगता है, अपने आप धीरे धीरे ये ट्विस्ट होने लगेगा इस टाइप से। तो ये जो स्ट्रक्चर ट्विस्टिंग स्ट्रक्चर होता है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, सेकेंडरी स्ट्रक्चर। ठीक है, अब जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर होता है ये फर्दर आगे जाकर के और भी ज्यादा कॉइल हो जाता है इस टाइप से, है ना, मैंने कहा ना ऊन का गोला, ये बन गया मेरा टर्सरी स्ट्रक्चर। और ये जो स्ट्रक्चर होता है टर्सरी वाला, ये इसका एक्टिव रूप होता है, यानी कि एक्चुअल में कहूं कि प्रोटीन जब एक्टिव होता है तो किस स्ट्रक्चर में पाया जाता है, टर्सरी स्ट्रक्चर में पाया जाता है जब वो एक्टिव होता है। बात समझ में आ रही है? ठीक है, अमीनो एसिड वन टू थ्री जो सीक्वेंस चेक करेंगे उसका सीक्वेंस हम लगा रहे हैं, उसको हम लोग क्या कहते हैं, प्राइमरी स्ट्रक्चर। ठीक है, प्राइमरी स्ट्रक्चर क्या होता है, अगले स्टेप में फोल्ड होना स्टार्ट होता है, यानी कि जब हम लोग इसको खोल रहे होते हैं तो इसको खुलने से पहले लास्ट में क्या होता है, कॉइल हो रखा होता है, उसको हम खोल देते हैं, यानी कि फाइनली क्या आ गया, स्ट्रेट, उससे पहले कॉइल्ड था, कॉइल्ड वाला सेकेंडरी, और जिस फॉर्म में हमको मिला था वो क्या होता है, टर्सरी। फिर ये क्वाटरनरी क्या है, क्वाटरनरी कुछ नहीं है, क्वाटरनरी में क्या है, एक प्रोटीन की चेन, ठीक है ना, और इसके साथ साथ एक और प्रोटीन की चेन, मतलब जब दो प्रोटीन की चेन एक साथ इन्वॉल्व होती है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, क्वाटरनरी स्ट्रक्चर। बहुत कम पाई जाती है हमारी बॉडी में, बट पाई जाती है, सबसे ज्यादा टर्सरी होती है। क्लियर है, मोटी मोटी बात समझ में आ गई। स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन में हम लोग क्या करने वाले हैं, यही चार टाइप की स्टडी करेंगे। ठीक है, क्लियर। चलते हैं आगे, देखो जरा क्या है, protein, proteins as mentioned earlier are heteropolymer. ठीक है, पहले बता चुके हैं हेटेरोपॉलीमर है, कंटेनिंग स्ट्रिंग्स, स्ट्रिंग मतलब धागे, of amino acid, amino acid के लंबे लंबे धागे हैं इसके अंदर। Structure of molecule means different things in different context. Structure का मतलब क्या कह रहा है, अब ये लाइन बहुत से बच्चों को समझ में नहीं आती है। Structure of molecule means different things in different context, है ना। हम लोग अलग अलग चीज को देख रहे हैं। पहले वाले में हमने सीक्वेंस देखा, दूसरे वाले में फोल्डिंग देख रहे हैं, तीसरे वाले में और ज्यादा फोल्डिंग देख रहे हैं। तो वही बताना चाह रहा है, स्ट्रक्चर का मतलब क्या होता है, डिफरेंट थिंग, अलग अलग चीजें अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में, अलग अलग रेस्पेक्ट में देख रहे हैं हम लोग कि कब क्या क्या चीजें हो रही हैं, किस तरीके से वो एक्चुअल में बन रहा है, है ना। तो ये लाइन उसको बता रहा है। इन इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, अगर मैं इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की बात करता हूं, the structure invariably refer to the molecular formula, है ना। केमिस्ट्री में स्ट्रक्चर क्या होता है, जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है उसको हम स्ट्रक्चर बोल देते हैं, C H four.
NaCl CH4 तो नहीं कहेंगे, वो ऑर्गेनिक आ गया। NaCl, MgCl2 है ना, इसमें तो आयनिक बॉन्ड होते हैं, जो लिखा हुआ है वही इसका क्या है, स्ट्रक्चर होता है, etcetera. Organic chemistry, organic, okay, organic chemist always write a two dimension view of the molecule. ठीक है, जो ऑर्गेनिक केमिस्ट होता है कैसा लिखता है, ऐसे ऐसे लिखता है, याद है, सी होगा इधर, एच होगा, एच होगा, तो ये टू डायमेंशन व्यू लिखता है ऑर्गेनिक केमिस्ट। वो समझा रहा है, किताब बात कर रही है, इनऑर्गेनिक में हम ऐसे लिखते हैं, ऑर्गेनिक में हम ऐसे लिखते हैं। अच्छी बात, यहां समझा रहा है, यहां एग्जाम से लेना देना कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी एग्जाम में नहीं आएगा, कहां से एग्जाम में आएगा बता दूंगा। ठीक है, आगे क्या कह रहा है, लाइक बेंजीन, बेंजीन हम लोग जानते हैं बहुत अच्छे से, है ना, ये बेंजीन हो गया, ये भी टू डायमेंशन है। डायमेंशन मतलब समझ रहे हो ना, तीन डायमेंशन होती है, एक्स वाई और जेड। तो ये एक्स, वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस, इन दो दो प्लेन में मिलकर बना हुआ है। तो टू डायमेंशन, एक्स और वाई की जरूरत पड़ रही है बेंजीन को एक्सप्लेन करने के लिए। ठीक है, आगे आते हैं हम लोग, देखते हैं क्या कह रहा है ये। ओके, बेंजीन हो गया, नेप्थलीन हो गया, जो रिंग होती है। Okay, physicist connoisseur of the three dimension, जो फिजिशियन हो, फिजिशियन बोल रहा हूं, जो फिजिक्स के वो होते हैं, लैब में जो काम करते हैं, वो three dimensional views of molecular structure, ठीक है ना, वो तीन डायमेंशन पे काम करते हैं। फिजिक्स में तो हर चीज क्या होती है, प्रूफ करनी पड़ती है ना, फिजिक्स टफ भी लगती होगी बहुत से लोगों को। <laughs> फिजिक्स में हर चीज क्या है, थ्री डायमेंशन, इमेजिनेशन चलता है, थ्री डायमेंशन चलेगा तभी काम बनेगा। वाइल जबकि biologist describe the protein structure at four level, सबसे ज्यादा महान बायोलॉजिस्ट, ठीक है ना, चार लेवल पे डिस्क्राइब कर रहा है प्रोटीन को, ये चार लेवल पे। तो यहां पर ये बताना चाह रहा है कि किस तरीके से एक लेवल, दो लेवल, तीन लेवल है ना, अलग अलग लेवल पे हम लोग चीजों को, किसी के स्ट्रक्चर को डिस्क्राइब करते हैं। उसी तरह बायोलॉजिस्ट चार लेवल पे इसको डिस्क्राइब कर रहा है। अब कहानी तुमको पकड़ में आ रही होगी। मैंने जो वन टू थ्री फोर यहां किया था, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी और क्वाटरनरी। देखो जब मैं कोई शब्द बोलता हूं तो मैं लगता है कि ये शब्द मैं भूल सकता हूं या इसका कुछ मतलब होगा, उसे लिख लिया करो तुरंत, ठीक है, एक रफ कॉपी भी लेके बैठा करो साथ में। ओके, अब स्टार्ट होती है यहां से, the sequence of amino acid that is, देखो सीक्वेंस मैंने कहा था, यहां से स्टार्ट होगी तुम्हारी कहानी। The sequence of amino acid that is the positional information in a protein, which is the first amino acid, which is the second and so on. कौन पहले लगा है, कौन उसके बाद, कौन उसके बाद, इसको हम लोग क्या कहते हैं, प्राइमरी स्ट्रक्चर कहते हैं। वही बात जो बता रहा था ना, कौन सा अमीनो एसिड किसके बाद लगा हुआ है, हो गया सिंपल। आगे आते हैं, figure 9.3 A of a protein, ठीक है, 9.3 ए क्या है, ये रहा, देखा, ये एक अमीनो एसिड, फिर एक, फिर एक, फिर एक, फिर एक, कौन सा किसके बाद लगा हुआ है उसकी बात चल रही है ये। नेक्स्ट आते हैं हम लोग, क्या कह रहा है, a protein is imagined as a line. Protein को अगर मैं इमेजिन करूं as a line, the left end represented by the first amino acid, जो सब आ, लेफ्ट हैंड होगा उसको हम सबसे पहला कहूंगा, और राइट हैंड वाला क्या हो जाएगा, सबसे लास्ट हो जाएगा, है ना। राइट हैंड वाला क्या हो जाएगा, सबसे लास्ट हो जाएगा, ठीक है। तो क्या कह रहा है, अगर मैं उसको एक लाइन की तरह इमेजिन करूं तो लेफ्ट हैंड वाला सबसे पहला अमीनो एसिड डिस्क्राइब करेगा, तो क्वेश्चन आ सकता है ये, and the right hand represent the last amino acid. जो राइट हैंड होगा वो सबसे आखिरी अमीनो एसिड को रिप्रेजेंट करेगा। क्लियर है? ओके, क्लियर। अब क्या कह रहा है वो, the first amino acid is also called N terminal amino acid. ये एक नाम दे दिया, जो फर्स्ट अमीनो एसिड होगा is also called N terminal amino acid. इसको हम लोग क्या कहेंगे, एन टर्मिनल, सबसे पहले वाले को। The last amino acid is called the C terminal amino acid. अब क्यों इनका नाम ऐसा पड़ा, किस लिए पड़ा, ज्यादा नहीं घुसेंगे, पढ़ लो बस, याद करना है ना, बहुत ज्यादा अंदर डीप जाने की जरूरत नहीं है। अब protein thread does not exist throughout as a extended rigid rod. कह रहा है प्रोटीन का जो धागा है, ये थ्रेड है, does not exist throughout, ये थ्रू आउट हमेशा ही ऐसा नहीं रहता है, है ना, एक रिजिड रॉड की तरह ऐसा खिंचा हुआ हमेशा नहीं रहेगा। द थ्रेड इज फोल्डेड, जो धागा है वो फोल्ड हो जाएगा in the form of helix similar to revolving staircase, जैसे एक घुमावदार सीढ़ी होती है, ठीक इसी तरीके से ये क्या हो जाएंगे, फोल्ड हो जाएंगे। ये देखो, ये हेलिक्स फोल्ड होना स्टार्ट हो गए, मैंने पीछे बताया भी था, ये देखो फोल्डिंग मैंने दिखाई दी है ना, ये फोल्ड हो रहे सेकेंडरी स्ट्रक्चर। क्लियर है? तो यानी कि क्या कहना चाह रहा है, ये हमेशा ऐसे स्ट्रेट नहीं रहेंगे, फोल्ड हो जाते हैं, ठीक है। ऑफ कोर्स, बिल्कुल, only some portion of the protein thread are arrange in the form of a helix. Of course only कुछ हिस्सा जो होता है वो अरेंज हो जाता है in the form of helix में, ठीक है। तो ध्यान रखना, कंप्लीट नहीं होता है, only some portion of the protein thread are arrange in the form of a helix. In protein only right handed helices, right handed मतलब देख रहे हो इस तरीके से ये फैशन है, ए इस तरीके से राइट हैंडेड, ठीक है ना, राइट हैंडेड, एक होगा लेफ्ट हैंडेड ऐसे ऐसे, एक होगा राइट हैंडेड, ठीक है। ओनली राइट हैंडेड, ये आ गया question. Helices are observe, protein के अंदर हमेशा राइट हैंडेड हेलिसेस ही देखे गए हैं, ठीक है। Other region of the protein thread are folded into other form in what is called the secondary structure, ठीक है ना। The other regions of the protein, protein के जो कुछ अलग हिस्से हैं, ठीक है, are folded into other forms, ठीक है, कुछ और फॉर्म में, in what is called the secondary structure. और इसी को हमने क्या कह दिया है, सेकेंडरी स्ट्रक्चर कह दिया है। देखो जरा क्या कह रहा है, 9.4 बी, बी ये रहा। तो कह रहा है कुछ अदर फॉर्म, हेलिक्स में भी कुछ लोग ऐसे हो जाते हैं कई बार ऐसे शीट के फॉर्म में, किसकी फॉर्म में, एक ये है और एक ये है, तो ऐसे शीट जैसा लग रहा है, कैसा लग रहा है ये, शीट जैसे। तो बीटा प्लीटेड शीट और अल्फा हेलिक्स। तो यहां पर जो लाइन कह रहा है, other regions of the protein thread are folded into other forms, कुछ जो दूसरे हिस्से होते हैं कुछ दूसरे फॉर्म में अरेंज हो जाते हैं। इन स्ट्रक्चर को हमने जो इनकी फोल्डिंग्स हो रही है ये जो स्ट्रेट चेन था ये क्या हो रहा है, फोल्ड हो रहा है अलग अलग तरीके से, या तो अल्फा हेलिक्स तरीके से या बीटा प्लीटेड के तरीके से। इसको हमने नाम दिया सेकेंडरी स्ट्रक्चर। ओके, बात समझ में आई? तो सेकेंडरी हो गया। In addition the long protein chain is also folded upon itself. ये जो लॉन्ग प्रोटीन चेन थी ये further, in addition the long protein chain is also folded upon itself like a hollow woollen ball. ये एक हॉलो वुलन बॉल की तरह है। अब जो ये है फोल्डिंग फर्दर और फोल्ड होगी तो एक हॉलो वुलन, मैंने कहा ना एक ऊन का गोला समझ लो, अंदर से खोखला है, उसकी तरह ये अपीयर होता है। ठीक है, कैसा है ये? Hollow woollen ball giving rise the tertiary structure. अब ये मेरे पास क्या आ गया है, टर्सरी स्ट्रक्चर आ गया हॉलो वुलन वाला। यही मेरा क्या है, एक्टिव पार्ट होता है। ठीक है, इसके अंदर जो बॉन्डिंग होती है आपस में ताकि खुले नहीं, एक हाइड्रोजन बॉन्डिंग पाई जाती है, एक डाइसल्फाइड बॉन्डिंग पाई जाती है। क्लियर है? क्या कह रहा है, this gives us a three dimensional view. अब ये हमको क्या दे रहा है भाई, ऊन के गोले की तरह हो जाएगा तो थ्री डायमेंशनल, एक्स वाई और जेड, तीन एक्सिस लगेंगी इसको देखने के लिए। ठीक है, तो ये क्या दे रहा है, थ्री डायमेंशनल व्यू दे रहा है ऑफ अ प्रोटीन का। Tertiary structure is absolutely necessary for the many biological activity of protein, मैंने कहा था। ठीक है, जो टर्सरी स्ट्रक्चर है वही क्या है, एक्टिव पार्ट है, मतलब वही है टर्सरी प्रोटीन ही एक्टिव पार्ट होता है, चाहे वो हार्मोन की तरह बिहेव करे, चाहे वो एंजाइम की तरह बिहेव करे, एंटीबॉडी की तरह बिहेव करे, किसी भी तरह बिहेव करेगी, जो एक्टिव प्रोटीन होती है वो हमारी टर्सरी प्रोटीन होती है। क्लियर? आगे आते हैं। Some proteins are an assembly of more than one polypeptide. कुछ प्रोटीन असेंबली होती हैं, जुड़ी हुई होती हैं, मतलब बनती हैं, असेंबल्ड होती हैं, मोर देन वन पॉलीपेप्टाइड, एक से ज्यादा और सब यूनिट है ना, जो मैंने यहां पे डिस्कस किया था, वो एक या एक से ज्यादा होती है। ठीक है, क्लियर है? Okay, the manner in which these individual folded polypeptides और सब यूनिट are arranged with respect to each other. अब क्या बोल रहा है, ठीक है, each other string of spheres, spheres arranged one upon each other in the form of a cube और a plate etcetera is architecture of the protein, otherwise called the quaternary structure. ये पूरी एक लाइन भर दी इन्होंने यहाँ पर, लाइन टू लाइन थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दूं मैं इसको ताकि चीजें और आसान हो जाए। The manner in which these individual folded polypeptides, ये जो तरीका है इनका इंडिविजुअल फोल्डेड पॉलीपेप्टाइड का, जो पॉलीपेप्टाइड फोल्ड हो गई है, प्रोटीन फोल्ड हो गई है जिस तरीके से, ठीक है, are arrange with respect to each other, ये एक दूसरे के साथ अपने आप को क्या कर रही है, अरेंज कर रही है। Example, linear string of spheres, spheres arranged one upon each other in the form of a cube और प्लेट। ठीक है, लीनियर था, लीनियर ने अपने आप को एक स्फीयर गोले में बदल लिया, स्फीयर अपने आप को फिर एक साथ क्या करते हैं, अरेंज करते हैं, क्यूब में बदल लेते हैं और या प्लेट लाइक में बदल लेंगे। ठीक है, is the architecture of protein, ये प्रोटीन का आर्किटेक्चर है, बनावट है, अदरवाइज कॉल्ड क्वाटरनरी स्ट्रक्चर। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अदरवाइज क्वाटरनरी स्ट्रक्चर बोलते हैं ऑफ प्रोटीन। ठीक है ना, ये यहां पर क्वाटरनरी प्रोटीन की बनावट की बात कर रहा है, ठीक है। थोड़ा सा लैंग्वेज में डिफिकल्ट लगता है, कोई दिक्कत नहीं है, एक दो बार पढ़ोगे तो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ये जो इनकी फोल्डिंग है, स्फीयर बनना है, स्फीयर का क्यूब बनना है ना, ये इसका आर्किटेक्ट है, बनावट है ये। अदरवाइज इसको हम लोग क्वाटरनरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन भी कहते हैं। फिगर 9.4 का डी, फिगर 9.4, ओके, ये रहा डी क्वाटरनरी स्ट्रक्चर, ठीक है ना। ये फोल्ड देख रहे हो, ये क्यूब टाइप बन गया है ये, ठीक है। ये यहां पर एक स्फीयर, ये यहां पर दूसरा स्फीयर, तो ये क्या है, स्फेरिकल फिर क्यूबिकल शेप में आ रहे हैं, तो ये सारा क्या है, इनका स्ट्रक्चर है। आगे आते हैं अडल्ट ह्यूमन हीमोग्लोबिन। अब क्वाटरनरी का एग्जांपल कौन है, मैंने बताया था बहुत कम पाए जाते हैं लेकिन है, हीमोग्लोबिन हो गया। कंसिस्ट ऑफ 4 सब यूनिट, एक दो भी नहीं चार होती है इसके अंदर। Two of these are identical, दो एक जैसी होती हैं और दो एक जैसी होती हैं, ठीक है। Identical to each other, hence two subunits of alpha type, दो अल्फा टाइप की होती हैं and two subunits of beta type, together constitute the human haemoglobin HB. Haemoglobin में चार प्रोटीन की चेन होती है, दो अल्फा टाइप की होती है और दो बीटा टाइप की होती है। क्लियर है? तो प्रोटीन का जो स्ट्रक्चर है, I think अब ये खत्म है, ओके। तो प्रोटीन का जो स्ट्रक्चर था प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी और क्वाटरनरी, ये थोड़ा सा बच्चों को कई बार समझने में कंफ्यूजन होती है, फिर बता देता हूं क्या है ये। ये कुछ नहीं है, हमने प्रोटीन को उधेड़ करके अलग अलग लेवल पे उसको स्टडी किया है। टर्सरी लेवल यानी कि उसका एक्चुअल बनावट होती है, जो टर्सरी लेवल है वो उसकी एक्चुअल बनावट है। उसको खोलते हैं खोलते हैं तो सेकेंडरी प्राइमरी लेवल भी मिल जाता है हमको, और क्वाटरनरी भी उसकी क्या है, एक्चुअल बनावट है। सबसे ज्यादा प्रोटीन जो पाई जाती है जिस रूप में, वो होती है टर्सरी। क्लियर है, बात समझ में आ गई है? चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है यहां पर, nature of bond linking monomer in a polymer. ठीक है, कौन से बॉन्ड, अब ये तो बड़ा हलवा हो गया मतलब टॉपिक, हमें पता है प्रोटीन के अंदर पेप्टाइड्स होते हैं, है ना, और न्यूक्लिक के अंदर जो डीएनए था उसमें फॉस्फोडाइस्टर लिंकेज मैंने बताया था, है ना, मतलब एक मॉलिक्यूल, एक मोनोमर दूसरे मोनोमर से कौन से बॉन्ड से लिंक हो रखा है, उस बॉन्ड का नाम क्या है। Nature of bond linking monomer, जो मोनोमर आपस में जुड़ रहे हैं पॉलीमर के अंदर, उस बॉन्ड का नाम बताइए। तो कह रहा है इन पॉलीपेप्टाइड और अब प्रोटीन, पॉलीपेप्टाइड या प्रोटीन की बात करें, amino acids are linked by peptide, ये तो इजी हो गया, हलवा हो गया, पेप्टाइड हमें पता है पेप्टाइड बॉन्ड होते हैं। Which is found when carboxyl group of one amino acid react with the amino group of the next amino acid. ये मैंने बताया था अभी अभी थोड़ी देर पहले, याद आ गया। OH plus H एन और एच है ना, मैंने बताया था थोड़ी देर पहले, ये निकल जाता है इस तरीके से। ये कार्बोक्सिल ग्रुप हो गया, ये क्या हो गया, कार्बोक्सिल ग्रुप, और ये क्या हो गया, अमीन ग्रुप। क्लियर है? ठीक है। Next amino acid with the elimination of water moiety, मैंने क्या बताया था, यहां से क्या निकल जाएगा, ये वाटर मॉलिक्यूल बाहर हो जाएगा। क्लियर है? तो प्रोसेस इज कॉल्ड डिहाइड्रेशन। इस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, डिहाइड्रेशन कहते हैं। ये कहानी खत्म हो गई किसकी, प्रोटीन की। अब बात आती है पॉलीसैकेराइड की। The individual monosaccharides are linked by glycosidic bond. यहां पर कौन सा बॉन्ड होता है, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड होता है। This bond is also formed by dehydration, ये भी पानी के निकलने से ही बनता है। This bond is formed between the carbon atom of two adjacent monosaccharide, दो कार्बन एटम के बीच में बनता है। यहां बोलेगा पेप्टाइड बॉन्ड किसके बीच में बनता है, तो कार्बन और अमीन के बीच में बन रहा है ना, सी और एन के बीच में। पॉलीसैकेराइड में बॉन्ड किसके बीच में बन रहा है, दो कार्बन के बीच में बन रहा है। ठीक है, ये कहानी यहां खत्म हो गई। आगे आते हैं हम लोग इन अ न्यूक्लिक एसिड, है ना, देखो कितना आसान है, वो बातें एक साथ लिख दी है, बस हमको थोड़ा सा क्या है उनको अलग अलग करके देखना होता है। In a nucleic acid a phosphate moiety link the three dash carbon of one sugar of a one nucleotide to five dash carbon of the sugar of the succeeding nucleotide. ठीक है, द बॉन्ड बिटवीन द, अब ये कहानी नहीं समझ में आ रही होगी, कल वैसे मैंने बता दी थी, फिर बताता हूं मैं, समझो जरा इसे। ठीक है, न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर याद है? बोलो हाँ, नहीं याद है तो लेक्चर देखो। ठीक है, यहाँ पे क्या लगा हुआ था, नाइट्रोजन बेस, ये O H, C H two और P O four two minus. Nucleotide, एक और न्यूक्लियोटाइड इसके नीचे आएगा, कल मैंने बनाया था ये, हाँ, और मत पढ़ो। अब होता क्या है देखो, बात करें अगर तो वन टू और ये है थ्री कार्बन, ये है फोर और ये फाइव कार्बन, इसे हम one dash, two dash, three dash, four dash और फाइव डैश ही बोलते हैं। तो थ्री डैश का ओ एच और इधर फाइव डैश का पी ओ फोर, ये दोनों आपस में कंबाइंड होते हैं। अब मैं कंबाइंड करने जा रहा हूं, मिला दे रहा हूं इनको, ठीक है ना, ये दोनों आपस में कंबाइंड होते हैं, ठीक है ना। हाँ, एक मिनट, ये दोनों आपस में क्या होते हैं, कंबाइंड हो जाते हैं। ये जो बॉन्ड बन रहा है यहां पर, ये नेगेटिव न्यूक्लिक एसिड डीएनए होता है हमारा, नेगेटिवली चार्ज होता है, ध्यान रखना, ठीक है ना, ये बात कहीं ना कहीं आएगी निकल करके, ये नेगेटिव चार्ज है ना। ये जो बॉन्ड बने हैं इसको हम लोग क्या कहते हैं, फॉस्फो दो हैं तो डाई ईस्टर बॉन्ड है ना, अल्कोहल और उससे बन रहे हैं तो फॉस्फो, फॉस्फेट और अल्कोहल से बन रहे हैं। ईस्ट्रिफिकेशन वाला ईस्टर बॉन्ड होते हैं तो फॉस्फेट की वजह से बन रहा है तो फॉस्फो डाई ईस्टर बॉन्ड हो गया। एक अल्कोहल था पहले यहाँ पे, सबसे शुरू में यहाँ पे अल्कोहल था, उससे फॉस्फेट जुड़ा आकर के, अब ये फॉस्फेट इस वाले अल्कोहल से जुड़ गया है, है ना। सबसे पहले यहाँ पर एक अल्कोहल होता था डीऑक्सीराइबोज में, उससे फॉस्फेट आके जुड़ता था, एक ईस्टर बॉन्ड। फिर ये अब इस सुपर वाले से जुड़ गया तो दो ईस्टर बॉन्ड, क्या हो गया, फॉस्फो डाइस्टर बॉन्ड। बात क्लियर हो गई। मुद्दा क्या था कि थ्री डैश क्या वाला है, फाइव डैश क्या वाला है, तो नेमिंग है भैया आईयूपीएसी जो होती है ना, one dash two dash three dash four dash five dash, यहाँ पे जो नंबरिंग होती है उसे वन डैश टू डैश किया जाता है, कहा जाता है मतलब, ठीक है। तो आओ देख लें जरा यहाँ पर क्या है बातें, फिर से पढ़ते हैं अब उसको देखते हुए। A nucleic acid of, uh, acid a phosphate moiety, moiety मतलब कोई चीज, तो यहाँ पे फॉस्फेट जो मोइटी है, फॉस्फेट जो चीज है, फॉस्फेट जो कंपाउंड है, है ना, links the three dash carbon of one sugar, ये फॉस्फेट लिंक करता है three dash carbon of one sugar of one nucleotide, one sugar of one nucleotide to the five dash carbon of the sugar of the succeeding. Five dash वाले सक्सीडिंग जो उसके जस्ट बाद वाला है, सक्सीड करेगा मतलब उसके आगे वाला, ठीक है, सक्सीडिंग न्यूक्लियोटाइड। तो ये फाइव डैश और three dash, three dash five dash clear हो गया, ये क्या बला है ये, ओके। आगे आते हैं, the bond between the phosphate and hydroxyl group, यानी कि OH और फॉस्फेट के बीच का जो बॉन्ड है इज एन ईस्टर बॉन्ड। ये कैसा बॉन्ड है, ईस्टर बॉन्ड है। As there is one such ester bond on either side, दोनों तरफ एक ईस्टर बॉन्ड है, इसीलिए इसको क्या कहते हैं, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। तो यहां पर कौन सी लिंकिंग है, जो लिंकिंग का बॉन्ड है उसका नाम क्या हो जाएगा, फॉस्फोडाइस्टर। क्लियर है, है ना। तो न्यूक्लिक एसिड थोड़ा सा अभी पेचीदा लग रहा होगा, इसको समझ लो अच्छे से। क्लास ट्वेल्थ में फिर बायो क्या कहते हैं ये वाला पार्ट आएगा, है ना, मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस, ये पूरा पार्ट फिर डिटेल में आएगा। ये केमिकल स्ट्रक्चर अपने कोर्स में नहीं है, फिर बता देता हूं मैं, लेकिन अगर इसको नहीं बनाऊं या ना बनाया जाए तो समझना बड़ा मुश्किल हो जाएगा, ठीक है ना। तो थोड़ा सा बेसिक बेसिक एक दो स्ट्रक्चर को समझ लो, समझना बहुत आसान हो जाएगा, ठीक है। अब क्या कह रहा है, Nucleic acid exhibit a wide variety of secondary structure. Nucleic acid के बाद बहुत सारा सेकेंडरी स्ट्रक्चर होता है। For example, one of secondary structure, structure exhibited by DNA is the famous Watson Crick model. अब वैटसन क्रिक मॉडल, ठीक है, क्लास ट्वेल्थ में पूरा फुल डिटेल में, थोड़ा सा डिटेलिंग में अभी कर दूंगा कि होता क्या है ये। दिस मॉडल सेस, अच्छा बता ही रहा है, DNA exist as a double helix, है ना। इसके बहुत सारी वैरायटी मौजूद है कि डीएनए होता कैसे है, सब लोग अपना अलग अलग कहते हैं। जो सबसे ज्यादा अच्छे से बताया गया है मॉडल वो कौन सा है, वैटसन क्रिक मॉडल है। समझ लें इसको, चलो आप समझ लेते हैं। एक पेज ऐड करते हैं हम लोग और समझते हैं वैटसन क्रिक मॉडल।
ठीक है, ओके, वेस्टर्न और क्रिक मॉडल हो गया यहाँ पर। तो देखते हैं क्या बोल रहा है यहाँ पे। देखो क्या क्या हो रहा है, कह रहा है डीएनए ना डबल हेलिक्स होता है, दो स्ट्रैंड होते हैं इसके अंदर, एक और दो। ठीक है, अब ये दो जो स्ट्रैंड होती है ये एंटी पैरेलल होती है, मतलब कि एक तरफ फाइव डैश होगा तो एक तरफ क्या होता है थ्री डैश, थ्री डैश के अपोजिट में फाइव डैश होगा, इसके अपोजिट में थ्री डैश होगा। इसका क्या मतलब है, देखो मैं यहां समझाता हूं। यहां पर अगर हम गौर से देखें तो five dash, one dash, two dash और थ्री डैश, इस तरफ थ्री डैश खाली है, उस तरफ फाइव डैश खाली है, मतलब फ्री एंड। अगर एक और पॉलीन्यूक्लियोटाइड इसके नीचे ले आऊं तो ये वाला OH कवर हो जाएगा, इसके नीचे वाला OH खाली हो जाएगा। तो एक तरफ अगर मैं इसको एक चेन बना दूं ऐसी, तो इसके ऊपर फाइव डैश वाला एंड का फॉस्फेट फ्री है और नीचे की तरफ थ्री डैश एंड वाला OH खाली है। अगली चेन मैंने बताई थी ऐसे घुमा के पलट के लगती है, तो थ्री डैश ऊपर चला जाएगा और फाइव डैश नीचे आ जाएगा। तो दो एंटी पैरेलल चेन हो गई। कैसी चेन हो गई? दो एंटी पैरेलल चेन हो गई है। क्लियर है? अब जरा गौर से देखो, ये जो चेन है इस चेन में कौन कौन है? ये शुगर प्लस फॉस्फेट। इस चेन में कौन कौन इन्वॉल्व है? शुगर चेन को बनाने में कौन कौन इन्वॉल्व है? शुगर और फॉस्फेट। अच्छा, मैंने बताया जब ये पलट करके यहां लगेगी नाइट्रोजन बेस ये और एक नाइट्रोजन बेस इधर पलट के और लग जाएगा। देखो थोड़ा सा स्ट्रक्चर बनाता हूं मैं इसका, ठीक है ना। यहां पर क्या लगा हुआ? नाइट्रोजन बेस। चलो मान लेते हैं थोड़े एडेनिन लगा हुआ है, यहां पर क्या लगा हुआ है? ग्वानिन लगा हुआ है। अब एक पलट के चेन लगेगी। एडेनिन के साथ बॉन्डिंग जब होती है ना दो चेन, यहां पे तुमने देखा होगा हॉलीवुड वगैरह की मूवी देखी होगी तो डीएनए ऐसे दिखाई पड़ता है ना, याद आ रहा है? गुड, जिनको याद नहीं आया थोड़ी दिक्कत वाली बात हो जाएगी उनके लिए। तो ये जो बीच में तुम सीढ़ियां टाइप का देख रहे हो, ये एक्चुअली क्या होते हैं? These are nitrogen bases. क्या है ये नाइट्रोजन बेस? देखो बताता हूं कैसे। ये एडेनिन, ये गुआनिन है ना, प्यूरिन पायरिमिडिन दो टाइप के थे। अब ये पलट के लग रहा है, एक के साथ क्या लगता है? हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ थायमिन जुड़ता है और ट्रिपल बॉन्ड हाइड्रोजन बॉन्ड के साथ साइटोसिन जुड़ता है। तो ठीक है, ये कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर तुम समझ पा रहे होगे, ओ एच और यहाँ पर क्या है सी एच टू और P O four two minus. Clear है? तो देखो एक चेन ये जा रही है, ये फाइव डैश एंड और ये थ्री डैश एंड खाली है। उस तरफ ऊपर गए तो थ्री डैश एंड फ्री है और नीचे क्या है फाइव डैश एंड फ्री है। तो देखा ये दो चेन हो गई, ये दो चेन, और बीच में जो सीढ़ी देख रहे हो ये किसकी है, नाइट्रोजन बेसिस की सीढ़ी है। किसकी सीढ़ी है ये, नाइट्रोजन बेसिस की है ना, एडेनिन के साथ थायमिन और ग्वानिन के साथ साइटोसिन। तो डीएनए हमारा कुछ इस टाइप का होता है, ये, ये इसका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है। क्लियर है, बात समझ में आ रही है? तो ये मॉडल दिया था इन्होंने, अब देखें और क्या क्या बातें बता रहा है। This model says that DNA exist as a double helix. Double helix, दो हेलिक्स होते हैं, ठीक है। द टू स्ट्रैंड्स, जो दो धागे हैं of polynucleotide are anti parallel. ये जो दो धागे हैं ये कैसे होते हैं, एंटी पैरेलल होते हैं। That is run in the opposite direction, एक थ्री डैश डैश से फाइव डैश, एक फाइव डैश से three dash. The backbone is formed by the sugar. अब बैकबोन किसको कहा गया है, यही बैकबोन है, यानी कि मेन जो ये बैकबोन है, ये जो मेन, ये तो सीढ़ियां नाइट्रोजन बेसिस होती है, और ये बैकबोन है जिसका एक्चुअल में डीएनए बना हुआ है। किसका बना हुआ है, शुगर फॉस्फेट, ठीक है ना, by the sugar phosphate sugar chain, है ना, sugar phosphate sugar, sugar phosphate sugar, sugar phosphate sugar की चेन होती है। कौन, बैकबोन। बैकबोन में ये आ जाएंगे, ये जो धागे हैं इनको क्या कहा गया है, बैकबोन कहा गया है। क्लियर है? Okay. The nitrogen bases are projected more और less perpendicular to this backbone. ये नाइट्रोजन बेसिस इसके क्या है, परपेंडिकुलर है, ठीक है। बट फेस इनसाइड, फेस कहां होता है, अंदर की तरफ होता है। A and G of one strand compulsorily base pair with T and C respectively on the other strand, यानी कि ए और जी, वही वाली बात आ गई, ए और जी, ठीक है ना, जो ए होगा और जी होगा वो टी और सी के साथ कंपलसरी होगा, ए के साथ टी ही होगा हमेशा, जी के साथ सी होगा हमेशा हमेशा हमेशा, ऑलवेज। ये पैटर्न चेंज नहीं होगा। बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो हम लोग देखते हैं यहां पर क्या है हमारे पास। तो ये सारा स्ट्रक्चर जो था डीएनए का थोड़ा डिस्कस हुआ है। पहली बार इतना डिटेलिंग में जा रहे होंगे कुछ बच्चे तो थोड़ा सा डिफिकल्ट लग सकता है समझने में। लेक्चर को रिपीट करके देखें थोड़ा सा, और अगर डिटेलिंग की जरूरत है तो कमेंट करना, तो उसको मैं डाउट क्लास में या अलग से डीएनए का दस पंद्रह मिनट का एक अलग से लेक्चर और ले लूंगा, तो डीएनए को और अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा, जिससे कि ये पार्ट और अच्छे से समझ में आएगा। क्लियर है? चलें आगे देखिए और NCERT क्या कह रही है। देखो वही सारी बातें हैं ना, उल्टा बना रखा है ये, थायमीन के साथ एडेनिन, गुआनिन के साथ साइटोसिन। अब ये स्ट्रक्चर समझ में आ रहा है, यही तो स्ट्रक्चर है, ओ ओ यहां पे लगा हुआ है, ठीक है ना। <clears throat> और ठीक है, ये गलत है, यहाँ पर फॉस्फेट लगा हुआ है और फॉस्फेट रिंग हो गया। एडेनिन के साथ तीन डॉट, ये तीन लाइनें एक दो और तीन दिखा रखी हैं। क्लियर है, ये बात समझ में आ रही है? ओके, तो ये हमारे पास क्या है, diagram of secondary structure of DNA. ये किसका डायग्राम है? डीएनए का डायग्राम है। क्लियर? टू थ्री, ओके, आगे आते हैं। तो अब आगे क्या कह रहा है ये, there are two hydrogen bond between, अब हाइड्रोजन बॉन्ड की बात कर रहा है जो हम डिस्कस कर चुके हैं। ए और टी के बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, मैंने बताया था ए और टी के बीच में दो हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं, ठीक है। Three hydrogen bond between G and C, G और सी के बीच में तीन हाइड्रोजन बॉन्ड होते हैं। ये सारी बातें बच्चों क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर नंबर सिक्स में वापस से रिपीट होने वाली है। Each strand appear like a helical, हर एक स्ट्रैंड हेलिकल की तरह, हेलिकल स्टेयर केस है ना, घुमावदार सीढ़ियां जो होती हैं उसकी तरह अपीयर होता है हर एक base pair. Each strand appear, sorry base pair नहीं, जो स्ट्रैंड होता है वो कैसा अपीयर हो रहा है, स्ट्रैंड मतलब जो दो धागे हैं कैसे अपीयर हो रहे हैं, हेलिकल स्टेयर केस की तरह। Each step of ascent is represented by pair of bases. Ascent मतलब जो हर एक स्टेप हम बढ़ते चले जाएंगे, ठीक है, वो ये किसको रिप्रेजेंट करते हैं, base pair, nitrogen base one, nitrogen base two है ना, एडेनिन और थाइमिन। तो ये क्या बना जाकर के, नाइट्रोजन बेस का एक पेयर बन गया है। तो अब से हम इसको बेस पेयर कहा करेंगे, ए के साथ टी, सी के साथ जी। बेस पेयर का मतलब दो बेसेस आपस में आमने सामने जुड़े हुए हैं डीएनए के अंदर, ठीक है, और ये नाइट्रोजन, नाइट्रोजन बेसेस होते हैं, तो और पेयरिंग में रहते हैं हमेशा, तो इसलिए हम इसको अब से क्या कहा करेंगे, बेस पेयर कहा करेंगे। क्या कहा करेंगे, बेस पेयर। क्लियर? आगे आते हैं। At each step of ascent the strand turns thirty six degree, है ना, हर एक स्टेप पर लगभग थर्टी सिक्स डिग्री क्या हो रहा है, ये टर्न हो जाता है, यानी कि हम लोग देख सकते हैं ये क्या कर रहा है, घुमावदार हो रहा है। तो हर एक इस पे कितना घूम रहा है, ये थर्टी सिक्स डिग्री का घुमाव आ रहा है इसके ऊपर। आगे आते हैं ना, at each step of ascent the strand turns thirty six degree, one full turn of helical strand would involve ten step, ठीक है ना, one full turn of helical strand would involve ten step और टेन बेस पेयर। एक पूरा टर्न मतलब यहां से लेके ये पूरा टर्न जो हो गया, ठीक है ना, या फिर मैं ये कहूं ये पूरा टर्न जो हो गया, उसमें काउंट करोगे तो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस, है ना, ये पूरा जो टर्न हो जाता है उसमें कितने बेस पेयर रहेंगे, दस बेस पेयर रहेंगे। क्लियर है? Okay. Attempt drawing a line diagram, कोशिश करो एक लाइन डायग्राम बनाने की, करो कोशिश करो, ठीक है। The pitch would be thirty four angstrom, ठीक है। अभी पिच क्या कह रहा है, ठीक है ना, जो पिच आएगा इसके अंदर, अगर मैं इसकी बात करूं, यानी कि हम्म, ओके, हम्म, कहाँ गए हम लोग, कहाँ चला गया? हाँ, the pitch would be 34 angstrom, the rise पर base pair would be, uh, the rise. हाँ, अब देखो यहाँ पर क्या कह रहा है, द पिच, ये जो पिच है ना यहाँ पर, ये अगर मैं यहाँ से यहाँ तक की बात करूँगा, uh, जो एक पूरा जो घुमाव आ रहा है ये, ठीक है ना, पिच की बात कर रहा हूँ, उसको हम लोग क्या कहते हैं, पिच कहते हैं। तो यहाँ पर जो ये एक पूरा घुमाव आ रहा है, चाहे यहाँ से यहाँ ले लें या ये पूरा एक घुमाव ले लें, ठीक है ना, ये कितने का होता है, 34 एंगस्ट्रॉम का होता है। ये जो पूरा पिच है एक, ये कितने का है, 34 एंगस्ट्रॉम का, ठीक है। अब इस पिच में जो एक पिच की वैल्यू आ रही है वो कितनी आ रही है, 34 एंगस्ट्रॉम की आ रही है। अगर इसके अंदर 10 बेस पेयर हैं, डिवाइड बाय 10 कर दूँ तो दो बेस पेयर के बीच की दूरी कितनी आ जाएगी, 3.4 एंगस्ट्रॉम आ जाएगी। ये बात समझ में आ रही है, ठीक है। ये पिच और पिच के बाद दो बेस पेयर के बीच की दूरी निकालने के लिए एक पूरे टर्न में कितने 10 होते हैं, डिवाइड कर देंगे तो कितना आ गया, 3.4 एंगस्ट्रॉम आ गया। क्लियर है? तो वो यहाँ पे दे रखा है, the rise पर base pair would be 3.4 angstrom, यानी कि हर बेस पेयर कितनी दूरी पे लगा हुआ है, 3.4 बेस पेयर राइज बता रहा है। This form of DNA with the above mentioned salient feature is called B DNA. DNA के बहुत सारे स्ट्रक्चर अवेलेबल हैं जो अलग-अलग साइंटिस्ट ने दिए हैं। इन खूबियों के साथ ये जो खूबियाँ बताई गई हैं ये बी डीएनए की खूबियाँ बनाई गई हैं। In higher classes you will told that there are more than a dozen forms of DNA. Higher class मतलब अब इंटर में तो नहीं मिलेगा, हायर क्लास का मतलब आ जाएगा बीएससी एमएससी वगैरह, या कहीं रिसर्च लेवल पर जाओगे तो वहाँ तुमको बताया जाएगा कि डीएनए की जो है क्या है, डजन्स ऑफ फॉर्म्स है, कई सारी फॉर्म्स होती हैं, named after English alphabet with unique structural feature. जैसे यहाँ डीएनए बी डीएनए है, किसी का सी डीएनए होगा, हर किसी के फीचर क्या है अलग-अलग होते हैं। बी डीएनए का फीचर ये है। क्लियर हो गया, डीएनए का पार्ट है, पहली बार पढ़ रहे हो, ठीक है, थोड़ा सा लग सकता है अटपटा, इसको तुम आसान बना सकते हो बच्चों। कैसे? गूगल बाबा जिंदाबाद, इसके बहुत सारे एनिमेटेड, अ, वीडियोस हैं, है ना, तो उस एनिमेटेड वीडियो को तुम लोग देख सकते हो, ठीक है। केवल वीडियो देखना और जो समझाया गया उसको उससे कंपेयर करने की कोशिश करना जो एनिमेटेड होगा, ठीक है ना, केवल एनिमेटेड वीडियो देखना तो ही समझ में आएगा। क्लियर है? चले आगे। Now dynamic state of body constituents. Dynamic मतलब, डायनेमिक मतलब जो चीज मोशन में है लगातार, जो चीज लगातार चल रही है। State of body constituents, constituent मतलब होता है जिससे कोई चीज बनी हुई होती है। हमारी बॉडी किसकी बनी हुई है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, इन सब चीजों की बनी हुई है, ठीक है ना। इनका डायनेमिक स्टेट मतलब ये लगातार चलायमान है, लगातार मूव करते रहते हैं। बॉडी उन्हें बाहर से ले रही है, प्रोटीन, फैट, कार्बोहाइड्रेट को, और वेस्ट के रूप में हमारी बॉडी में जब यूज हो जाता है लगातार ये बॉडी से बाहर भी जा रहा है। तो आखिरकार लगातार, यानी कि हम कह सकते हैं हमारी बॉडी में लगातार क्या हो रहा है, हमारी बॉडी में लगातार केमिकल रिएक्शंस हो रही हैं। क्या हो रही हैं? केमिकल रिएक्शंस हो रही हैं। हमारी बॉडी की जितनी भी केमिकल रिएक्शंस हैं उन सबको मिला करके कॉमन नाम दे दिया गया है मेटाबॉलिज्म, है ना। तो कॉन्सेप्ट ऑफ मेटाबॉलिज्म, हमारी बॉडी में ऑल टोटल जितनी भी रिएक्शंस हो रही हैं उनको हम लोग क्या बोल देते हैं, मेटाबॉलिज्म। फिर इस मेटाबॉलिज्म के दो पार्ट होते हैं, एक एनाबॉलिज्म और एक कैटाबॉलिज्म, ठीक है ना। कुछ लोगों को ये बातें पता होगी। एनाबॉलिज्म में जब कोई चीज बनती है उसे एनाबॉलिज्म कहा जाता है, जब कोई बड़ा मॉलिक्यूल टूट के छोटा होता है तो उसे कैटाबॉलिज्म कहा जाता है, छोटे मॉलिक्यूल जुड़ करके बड़े होते हैं एनाबॉलिज्म कहा जाता है ना। स्मॉल से कोई चीज जुड़ करके बड़ी होती है, जैसे कि इसके एग्जांपल में ले लें हम लोग, ग्लूकोज किसमें बदल रहा था, ग्लाइकोजन में। किसमें बदल रहा था, ग्लाइकोजन में। ये आ गया किसका, एनाबॉलिज्म का। हम जो रोटी खाते हैं, रोटी के अंदर क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट, बड़ी चीज है ना, बिग, बिग से कहां जाना है, स्मॉल, है ना। तो इसका एग्जाम्पल अगर हम ले लें तो इसका एग्जाम्पल में कौन आ जाएगा, जो हम लोग क्या खाते हैं, कार्बोहाइड्रेट। कार्बोहाइड्रेट किसके रूप में होता है, रोटी के अंदर होता है, और ये टूट जाता है किसमें, ग्लूकोज, है ना। तो मेटाबॉलिज्म यानी केमिकल रिएक्शंस के दो पार्ट हो गए, एनाबॉलिज्म और कैटाबॉलिज्म। अब इनके डायनेमिक स्टेट की बात करें, डायनेमिक स्टेट का मतलब क्या ये लगातार हमारी बॉडी में मूवेबल है या ये एज इट इज रुके हुए हैं। तो हेडिंग है डायनेमिक है, ठीक है ना। कैसे है ये, डायनेमिक है। तो आओ देखें क्या कह रहा है। What we have learned till now is that, हमने अभी तक क्या पढ़ा है, ये पढ़ा है कि living organisms be it a simple, जिंदा जो चीजें हैं, be it a simple bacterial cell, चाहे वो एक सिंपल सादा बैक्टीरियल सेल हो या प्रोटोजोआ हो, अ प्लांट, एक प्लांट हो या एक एनिमल हो, कंटेन, उनके अंदर होते हैं thousands of organic compound, thousands of organic compound, है ना। हमको तो एक बात पता ही है कि सेल के अंदर क्या होते हैं, थाउजेंड्स ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं किसी भी सेल के अंदर, है ना। तो ये बात समझ में आ गई, किसी भी सेल के अंदर थाउजेंड्स ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। दीज कंपाउंड्स और बायोमोलिक्यूल, इन्हीं को तो हम बायोमोलिक्यूल कहते हैं, ये तो पढ़ रहे हैं अभी, are present in certain concentration, ये कुछ अमाउंट में मौजूद है। मान लो कार्बोहाइड्रेट की अमाउंट इतनी होगी हमारी बॉडी में, फैट की अमाउंट इतनी होगी, फैट जब बढ़ता है फिर दिक्कत भी देने लगता है। तो कह रहा है ये सब एक खास कंसंट्रेशन में मौजूद हैं, जिसको एक्सप्रेस किया जाता है एज मोल पर सेल, इतने मोल पर सेल मौजूद हैं या इतने मोल्स पर लीटर मौजूद हैं। इनको एक्सप्रेस करने का तरीका क्या होता है, moles per cell.
अब आगे क्या कह रहा है, one of the greatest discovery ever made was the observation that all this biomolecule have a turnover. अब तक की जो सबसे बड़ी डिस्कवरी है, खोज है, वो क्या कह रहा है, दे हैव टर्नओवर। टर्नओवर से क्या मतलब है? कह रहा है दिस मींस दैट, इसका मतलब ये है they are constantly being change into some other biomolecule and also made from some other biomolecule. यानी कि ऐसा समझते हैं, ए बी बना रहा होगा, बी सी बना रहा होगा, सी डी बना रहा होगा, डी ए बना रहा होगा। यानी कि ए लगातार बी में बदल रहा है और ए लगातार बन भी रहा है, एक किसी और चीज को में बदल भी रहा है और वो वापस फिर किसी और से बन भी रहा है। तो टर्नओवर का मतलब क्या है? Means constantly being change into some other biomolecules, A लगातार बी में बदल रहा है, and also made from some other biomolecule, और वापस किसी और से ये बन भी रहा है। बात समझ में आ रही है? This breaking and making is through chemical reaction. ये जिसका टूटना और बनना किसके थ्रू हो रहा है? केमिकल रिएक्शन के थ्रू हो रहा है। Constantly occurring in living organism, और यह लगातार है ना, constantly occurring in living organism, यह लगातार एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर, यानी कि एक जीवित चीज के अंदर हो रहा है। Together all these chemical reaction, सारी ये chemical reaction are called metabolism. ये सारी केमिकल रिएक्शन को मिला लिया जाए बॉडी के अंदर की या सेल के अंदर की, उसको हम लोग क्या कहते हैं? मेटाबॉलिज्म कहते हैं। क्लियर हो गया मेटाबॉलिज्म? चले आगे। Okay, each of the metabolic reaction result in the transformation of biomolecule. जब भी कोई रिएक्शन होगी मेटाबॉलिक रिएक्शन, उसमें बायोमोलिक्यूल ट्रांसफॉर्म हो जाता है, बदल जाता है। A few example for such metabolic transformation, कुछ एग्जाम्पल ऐसे मेटाबॉलिक ट्रांसफॉर्मेशन के लिए हैं जो वो क्या है, removal of CO2 from amino acid, making an amino acid into amine. ठीक है ना, अमीनो एसिड है ना, जो अमीनो एसिड होता है उसमें से अगर हम CO2 को निकाल दें, कार्बन डाइऑक्साइड जो था है ना, CO निकाल दें, तो वो क्या रह जाएगा, अब अमाइन बन जाएगा, है ना। अमीनो एसिड में क्या था, NH2 C COO H, ये CO2 निकाल दे तो अब क्या रह गया, ये अमाइंस रह गया केवल, है ना। R N H amines, organic chemistry में पढ़ोगे उसको हम लोग क्या कहते हैं, अमाइंस, यानी कि सी एच थ्री और एन एच टू, ये जो कंपाउंड हो गया, यानी कि जिसमें एन एच टू हो केवल, उसको हम लोग अमाइंस कहते हैं। जैसे अल्कोहल्स है ना होते हैं, वैसे ये अमाइंस भी होते हैं। ठीक है, आगे आते हैं, क्या बोल दिया उसने, अमीनो एसिड को में से सी ओ टू निकाल दो तो क्या बचेगा, अमाइंस बचेगा। Removal of amino group in nucleotide base, hydrolysis of glycosidic. ठीक है, अब आगे एग्जांपल क्या दे रहा है, removal of amino group in nucleotide. Nucleotide में से हम लोग क्या निकाल दे, अमीन ग्रुप निकाल दे, ठीक है, nucleotide base, hydrolysis of glycosidic bond in disaccharide etcetera. तो ये कुछ एग्जाम्पल दे रहा है किसके, कि किस तरीके से कुछ एग्जाम्पल है मेटाबॉलिक ट्रांसफॉर्मेशन के। पहला एग्जाम्पल क्या दे रहा है, CO2 from amino acid making an amino acid into amine, removal of amino group in nucleotide base, hydrolysis of glycosidic bond in a disaccharide etcetera. यानी कि ये सब चीजें टूट रही हैं, इनका क्या दे रहा है, एग्जाम्पल दे दिया इसने। जो हमने पीछे पढ़ा न्यूक्लियोटाइड पढ़ा, उसका टूटना और किसका टूटना, ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड का टूटना, ये सब क्या है, मेटाबॉलिज्म के हिस्से हैं। We can list ten and thousands of such example. हम लोग टेंस थाउजेंड्स कितने भी एग्जाम्पल इसके लिख सकते हैं, सेल के अंदर बहुत सारे होते हैं ये metabolism. Majority of this metabolic reaction do not occur in isolation. ज्यादातर ये रिएक्शन अकेले में नहीं होंगे। देखो कहीं अकेला हो रहा है, ये पूरा चेन है, एक साइकिल बनी हुई है, ट्रैफिक सिग्नल रहता है गोल गोल चक्कर में। ऐसा नहीं कि ए और बी आपस में होंगे, एक पूरा चेन सा रहता है पूरा, है ना। तो इसलिए ये कभी भी अकेले नहीं होंगे कि ए और बी आपस में अकेले टूट फूट रहे हैं, ठीक है ना। Okay, but are always linked to some other reaction. A का बी से लिंकअप है, बी सी का इससे लिंकअप है, इससे इसका लिंकअप है, इससे इसका लिंकअप है। हमेशा एक रिएक्शन दूसरे से क्या रहेगी, लिंक्ड रहेगी, कॉल्ड मेटाबॉलिक पाथवे। और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, मेटाबॉल, कहां गया, मेटाबॉलिक पाथवे। कुछ छूट गया क्या? In other word metabolites, okay, occur in isolation, they always link to some other reaction. ठीक है, ये कहानी यहां तक होगी। अब यहां से देखते हैं, in other word metabolites, metabolites क्या होते हैं, है ना, मेटाबोलाइट्स शायद वर्ड यहां मिस हो गया। मेटाबोलाइट्स क्या होते हैं, जो पार्ट टूट टूट के बीच के जो केमिकल्स प्रोडक्ट होते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, metabolite. Metabolites are converted into each other in series of linked reaction. एक जो सीरीज ऑफ लिंक्ड रिएक्शन होता है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मेटाबॉलिक पाथवे। मेटाबोलाइट देखो, ए मेटाबोलाइट है, बी मेटाबोलाइट है, सी मेटाबोलाइट है, डी मेटाबोलाइट है, यानी कि जो भी प्रोडक्ट बन रहा है, जो भी केमिकल बन रहा है, उसको हम लोग मेटाबोलाइट बोलते हैं। क्लियर है? These metabolic pathways are similar to automobile traffic. कह रहा है ये लगभग वैसा ही है, देखा ना जहां पर गोल चक्कर रहता है, ये मान लो चार रास्ते हैं, तो लगातार क्या होगा यहां पर ट्रैफिक यहां से आ रहा है, ट्रैफिक यहां गोल गोल तो घूम ही रहा है, कुछ ट्रैफिक यहां आया यहां निकल गया, कुछ ट्रैफिक यहां आया यहां निकल गया, कुछ ट्रैफिक यहां आया यहां निकल गया, है ना, ट्रैफिक घुस भी रहा है और निकल भी रहा है। तो इस तरीके से ही हमारी रिएक्शंस रहती हैं, बन भी रही हैं और टूट भी रही हैं। क्लियर हो गया। This metabolite flow is called dynamic state of body constituent. ये आ गया आंसर हमारी हेडिंग का। ये जो लगातार हमारे जो मेटाबोलाइट्स हैं बन रहे हैं, टूट रहे हैं, बन रहे हैं, टूट रहे हैं, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, dynamic state of body constituent. यानी कि बॉडी के अंदर के जो केमिकल है वो डायनेमिक स्टेट में लगातार बनते और टूटते रहते हैं। क्लियर हो गया? क्लियर होगी बात? आगे आते हैं। What is most important What is most important is that this interlinked metabolic traffic is very smooth and without a single reported mishap for healthy condition. यहाँ तो एक बार को तो टक्कर हो सकती है, हमारी बॉडी में ऐसा नहीं होता है। सारे केमिकल बड़े स्मूथली, किसको किससे बनना है, किसको किसमें टूटना है, बड़ा स्मूथली होता है। अगर आप फिट हैं तो। कोई बॉडी में दिक्कत है, बीमार है तो एक अलग बात हो सकती है, बड़ा स्मूथली तरीके से हो रहा है ना। What is most important is that this interlinked metabolic traffic is very smooth, बहुत स्मूथ है। कोई इसमें ऐसा नहीं कि अचानक ए से बी सी बनने लगेगा, सी डी में घुस जाएगा, ऐसा नहीं होगा, ठीक है ना। And without a single reported mishap, mishap मतलब दुर्घटना, कोई भी दुर्घटना नहीं होती है फॉर हेल्दी कंडीशन, अगर कोई इंसान स्वस्थ है। Another feature of this metabolic reaction is that every chemical reaction is a catalysed reaction. सारी की सारी रिएक्शन कैसी हैं? कैटलाइज्ड। हमारी बॉडी में कोई भी रिएक्शन बिना कैटलाइसिस के नहीं होती। यानी कि छोटी सी बात बता दूं मैं, अगर, अगर तुमने आज सवेरे खाना खाया और हमारी बॉडी में कैटालाइज्ड ना हो, एंजाइम्स ना हो, ये खाना लगभग लगभग 16 साल तक पच नहीं पाएगा, पड़ा रहेगा ऐसे ही, है ना। पचेगा नहीं तो एनर्जी नहीं मिलेगी और हम लोग पड़ जाएंगे। तो कैटलाइज्ड रिएक्शन है, हर रिएक्शन में कैटालिसिस हो रही है, कैटलिस्ट की हेल्प से रिएक्शन बड़ी फास्ट हो रही है। There is no uncatalyzed metabolic conversion in living system, very important. कोई भी क्या, अब सवाल उठता है क्या कोई बिना कैटलिस्ट की कोई रिएक्शन होती है? नहीं भैया, बहुत एनर्जी चाहिए, हर समय हम काम करते रहते हैं, सोते हैं, दिमाग काम कर रहा है, तो बिना कैटलिस्ट के कोई भी रिएक्शन नहीं होगी। ओके, आगे आते हैं। Even CO2 dissolves in water, a physical process is a catalyzed reaction. जो एक फिजिकल प्रोसेस है कि CO2 water में डिसॉल्व हो रहा है, ये भी क्या है? कैटलाइज्ड रिएक्शन है इन लिविंग सिस्टम में। देखेंगे इसको हम लोग, ठीक है। The catalyst which hasten the rate of given metabolic, uh, conversion are also protein. जो कैटलिस्ट होते हैं वो अल्टीमेटली है क्या? प्रोटीन्स है। यानी कि कैटलिस्ट का काम मैं बता दूं, हमारी बॉडी में कैटलिस्ट का काम कौन करते हैं? एंजाइम्स, ठीक है ना। This protein with catalytic power are called enzymes, है ना। जो प्रोटीन्स होते हैं वही एंजाइम्स होते हैं। एंजाइम क्या करते हैं? कैटलिस्ट। कैटलिस्ट क्या होते हैं? कैटलिस्ट अगर किसी को नहीं पता तो मैं बता दूं, कैटलिस्ट कुछ और नहीं है। जो कैटलिस्ट हैं ये क्या है? ये वो चीजें हैं जो रिएक्शन को तेज करती हैं। लिख लो जिनको नहीं पता। और कई बार लिखा होगा तुम्हारे पास बायो कैटलिस्ट। तो बायो कैटलिस्ट मतलब बायो मतलब लिविंग चीजों के अंदर पाए जाने वाले कैटलिस्ट, उनको हम बायो कैटलिस्ट कह देते हैं। बात समझ में आ रही है? तो इवन जो हमारी बॉडी में CO2 जब सेल से निकल के ब्लड में डिसॉल्व होता है ना, वहां पे भी कार्बोनिक एनहाइड्रेस एक एंजाइम इस्तेमाल होता है, पढ़ेंगे, है ना, ह्यूमन फिजियोलॉजी के अंदर पढ़ेंगे तब हम लोग इसको। ये बात समझ में आ रही है? क्लियर है? तो बायो कैटलिस्ट या कैटलिस्ट क्या लोग क्या होते हैं? ये प्रोटीन्स होते हैं, प्रोटीन्स ही एंजाइम्स होते हैं। क्लियर है? Okay, all enzymes are protein.
आगे आते हैं, मेटाबॉलिक बेसिस फॉर लिविंग, है ना। अभी हमने क्या देख लिया, क्या जाना हमने, जाना डायनेमिक स्टेट, है ना, dynamic state of body constituent, concept of metabolism, हमने समझा मेटाबॉलिज्म क्या होता है। अब ये कह रहा है metabolic basis for living, metabolic basis, जिंदा रहना है तो मेटाबॉलिक या मेटाबॉलिज्म होगा ही होगा, उसके बिना हम लोग जिंदा नहीं रह पाएंगे। तो क्या कह रहा है, metabolic pathways can lead to a more complex structure from a simpler structure. ठीक है, जो मेटाबॉलिक पाथवे है कैन लीड, हो सकता है कि वो मोर कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर बना दे फ्रॉम अ सिंपलर स्ट्रक्चर से। ये अभी वही बात करने जा रहा है, हम्म, ठीक है, एनाबॉलिक और कैटाबॉलिक की, एंजाइम आ गया यहां पे, जो मैंने बात कर ली थी एनाबॉलिज्म कैटाबॉलिज्म की, अब ये मेटाबॉलिज्म के उसी पार्ट की बात करने जा रहा है। कह रहा है कि अगर मोर कॉम्प्लेक्स कोई बड़ी चीज बन जाती है, और कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स मतलब होता है जटिल, कोई जटिल स्ट्रक्चर बनता है किससे, सिंपल स्ट्रक्चर से। जैसे कि मैंने एग्जांपल लिया था ग्लूकोज से कार्बोहाइड्रेट, फॉर एग्जांपल दे रहा है एस्टिक एसिड बिकम कोलेस्ट्रॉल, जो एस्टिक एसिड होता है किसमें बदल जाता है, कोलेस्ट्रॉल में। ये क्वेश्चन होगा तुम्हारे NEET का। और lead to a simpler structure from a complex structure, या स्ट्रक्चर सिंपल हो जाए किससे, कॉम्प्लेक्स से। एग्जांपल क्या है, glucose become lactic acid in our skeletal muscle, glucose किसमें बदल जाता है, लैक्टिक एसिड में, और सिंपल हो गया ये स्केलेटल मसल में। स्केलेटल मसल यानी मसल्स में जाकर के ग्लूकोज किसमें बदल जाता है, लैक्टिक एसिड में। लैक्टिक एसिड ग्लूकोज से भी ज्यादा सिंपल स्ट्रक्चर है। द फॉर्मर केस, ये वाला कॉम्प्लेक्स से simpler, are called biosynthetic pathway और मोर कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर फॉर्म, ठीक है, मतलब कि सिंपलर से क्या बन रहा है, more complex structure from simpler, simple से कॉम्प्लेक्स बन रहा है, ठीक है, क्या बन रहा है, सिंपल से कॉम्प्लेक्स बन रहा है। इसको हम कहते हैं बायोसिंथेटिक पाथवे, यानी कि हमारी बॉडी में सिंथेसिस हो रही है, लिविंग थिंग के अंदर सिंथेसिस हो रही है, कोई चीज बन रही है, सिंथेसिस मतलब बनना, ठीक है। और एनाबॉलिक पाथवे, एनाबॉलिक रास्ते कहा जाता है। द लेटर, बाद वाला, कॉन्स्टिट्यूट डिग्रेडेशन, वो टूट रहा है, and hence are called catabolic pathway. अगर किसी को याद रखने में दिक्कत है तो इसका बड़ा सिंपल सा तरीका है, बिल्ली किचन में जाएगी, कैट किचन में घुस जाए तो क्या होती है, सारे बर्तन गिरा देगी, तोड़ फोड़ कर देती है। तो कैटाबॉलिज्म, कैटाबॉलिक जो तोड़ दे, कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर छोटे छोटे स्ट्रक्चर में तोड़ेगी, उसको हम लोग क्या कहेंगे, catabolic pathway. Anabolic pathways as expected, अब कहानी यहां खत्म कर दी, कह रहा है एनाबॉलिक पाथवे है ना, एज एक्सपेक्टेड, जैसा कि हम एक्सपेक्ट करते हैं, कंज्यूम एनर्जी, है ना। एनाबॉलिक में क्या हो रहा है, कोई चीज बन रही है और जब कोई चीज बनेगी तो एनर्जी तो लगेगी, ठीक है ना। तो एनाबॉलिक पाथवे एज एक्सपेक्टेड, जैसा हम सोच रहे हैं, एनर्जी खाएगी। Assembly of protein from amino acid requires energy, यानी कि अमीनो एसिड छोटे थे, प्रोटीन बड़ी चीज हो गई, तो अमीनो एसिड से जब प्रोटीन बनती है इसके लिए क्या चाहिए होती है, रिक्वायर्स एनर्जी इनपुट, एनर्जी का इनपुट चाहिए होता है। On the other hand catabolic pathway lead to release of energy. जब कोई चीज टूटेगी, बॉन्ड टूटेंगे तो उसके अंदर से क्या निकलेगी, एनर्जी निकलेगी, ठीक है। For example when glucose is degrade to lactic acid in our skeletal muscle, energy is liberated. Energy क्या होती है, रिलीज होती है। क्लियर है। This metabolic pathway from glucose to lactic acid which occur in 10 metabolic step is called glycolysis. अब जब जहां पर ग्लूकोज टूट करके एनर्जी दे रहा है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, ग्लाइकोलिसिस है। डिटेल में आएगा, ठीक है ना, जब हम लोग पढ़ेंगे क्या प्लांट फिजियोलॉजी, उसमें ग्लाइकोलिसिस हमारे पास आने वाली है। Okay, living organisms have learn to trap this energy. Living organism have learn, living organism learn कर चुके हैं, सीख चुके हैं क्या, ये जो एनर्जी निकलती है इसको ट्रैप करती है, है ना। हमारे जो ग्लूकोज में से एनर्जी टूटती है किसकी फॉर्म में स्टोर हो जाती है, एटीपी की फॉर्म में, है ना, एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, याद है ना। कहां बनता है, माइटोकॉन्ड्रिया में। Mitochondria is the energy currency of cell. बातें याद है टेंथ नाइन्थ की? नहीं, भूल गए। टेंथ नाइन्थ की क्या, इससे पहले जो चैप्टर पढ़ा था हमने सेल, उसमें भी सारी बातें हैं, ठीक है। Living organisms have learn to trap this energy, वो लर्न कर चुके हैं, सीख चुके हैं कि एनर्जी को कैसे ट्रैप किया जाए। लिबरेटेड ड्यूरिंग द डिग्रेडेशन, जो जब डिग्रेडेशन होता है, ग्लूकोज टूटेगा तो एनर्जी निकलेगी, उसको स्टोर करना इसको आता है हमारी बॉडी को। And store it in the form of chemical bond, वो केमिकल बॉन्ड की फॉर्म में स्टोर कर लेता है। होता क्या है, Adenosine diphosphate plus inorganic phosphate मिल करके क्या बना लेता है, एटीपी, है ना, ट्राइफॉस्फेट। इसमें से जब ये ट्राइफॉस्फेट जब वापस टूटेगा डाइफॉस्फेट में तो उससे एनर्जी रिलीज होती है। यानी कि मैं जो यहाँ बात कर रहा हूं तुम लोगों से और जो इसमें एनर्जी खर्च हो रही है, मेरी बहुत सारी एटीपी खर्च हो रही है, मेरी बहुत सारी एटीपी खर्च हो रही है। क्लियर है? एज एंड व्हेन नीडेड, जब कभी भी जरूरत होगी, this bond energy is utilized for biosynthetic, osmotic and mechanical work that we perform. जब भी हमें जरूरत होगी, हमारी बॉडी में कोई बायोसिंथेसिस हो रही है, हमारी बॉडी में कोई चीज बन रही है, कोई ऑस्मोटिक चीज हो रही है, है ना, सॉल्वेंट इधर से उधर मूव कर रहा है, कोई मैकेनिकल वर्क हम लोग है ना दौड़ रहे हैं, उस समय ये एनर्जी जो स्टोर कर ली गई है, ठीक है, बॉन्ड के रूप में, एटीपी के रूप में, वो क्या कर ली जाती है, इस्तेमाल कर ली जाती है हमारी बॉडी के द्वारा। The most important form of energy currency, currency मतलब रुपया, एनर्जी की फॉर्म का रुपया, in living system is the bond energy in chemical called adenosine triphosphate. अगर एनर्जी के रूप में कोई बॉन्ड जो स्टोर करता है एनर्जी को, उसको हम लोग क्या कहते हैं, एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट कहते हैं। क्लियर है, बच्चों वाली बातें हैं।
आगे आते हैं, how do living organism derive their energy, ये अपनी एनर्जी को कैसे डेराइव करते हैं, what strategies they have they evolve, उन्होंने क्या रणनीति अपना रखी है, how do they store this energy and in what form, है ना, लिविंग ऑर्गेनिज्म किस तरीके से इस एनर्जी को स्टोर करते हैं और कैसे इसको बनाते हैं, how do they convert this energy into work, living organism किस तरीके से इस एनर्जी को वर्क में कन्वर्ट करते हैं। You will study and understand all this under sub discipline called bioenergetic later in your higher classes, है ना, सारी बातें हायर क्लास के लिए छोड़ दी गई हैं। तो ठीक है, हमको यहाँ तक बातें समझ में आई, एनाबॉलिक कैटाबॉलिक में बायोसिंथेटिक पार्ट, एनर्जी का बनना, एनर्जी का इस्तेमाल होना, ये सारी बातें हमको समझ में आती हैं। ठीक है, आगे आते हैं, क्या बोल रहा है ये, द लिविंग स्टेट, ठीक है ना। अब कोई चीज जिंदा है तो उसको हम क्या कहेंगे, लिविंग स्टेट। क्या है लिविंग स्टेट के अंदर, इसके अंदर क्या बताना चाह रहा है, आओ देखते हैं। At this level you must understand that the tens and thousands of chemical compounds in living organism otherwise called metabolites और biomolecules are present at concentration characteristic, hmm, concentration characteristics of each of them. अब तुमको एक बात समझ में आ गई होगी इस लेवल पे, इतना पढ़ते पढ़ते पीछे बातें पढ़ी हमने, वहां से अब एक बात तुमको समझ में आ रही है, यू मस्ट अंडरस्टैंड दैट, तुम जरूर समझते होगे इस बात को, tens and thousands of chemical compound, जो thousands, tens thousands of chemical compounds हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म में, अदरवाइज कॉल्ड मेटाबोलाइट, जिनको हम मेटाबोलाइट्स कहते हैं ना, ग्लूकोज, लैक्टिक एसिड, ये सब क्या है, मेटाबोलाइट्स हैं, या बायोमोलिक्यूल कह लो, आर प्रेजेंट एट कंसंट्रेशन, ये एक खास कंसंट्रेशन में मौजूद है, characteristic of each of them, जो हर किसी की कैरेक्टरिस्टिक्स है। अगर प्रोटीन है तो इतनी मात्रा में होगा, कार्बोहाइड्रेट है तो इतनी मात्रा में होगा, कम ज्यादा होने से हम लोग क्या हो सकते हैं, बीमार हो सकते हैं। बात समझ में आ रही है? For example, the blood concentration of glucose in normal healthy individual is 4.2 millimoles, ठीक है, एल सिक्स, जो एल 6.1 मिलीमोल पर लीटर, ठीक है ना, आ, मिलीमोल पर लीटर है या सॉरी मिलीमोल पर लीटर या 6.1 मिलीमोल पर लीटर, ये रेंज है इसकी, मिलीमोल पर लीटर। तो बात को समझो, हमारे ब्लड में इतनी रेंज तो अच्छी है, इससे ज्यादा होगी तो डायबिटीज के शि-, आ, है ना पेशेंट हो जाते हैं हम लोग। तो वो यही बताना चाह रहा है लिविंग स्टेट के लिए हर मेटाबोलाइट का एक खास कंसंट्रेशन रहेगा हमारी बॉडी में, एक रेंज रहेगी यहां से लेके यहां तक, उससे कम दिक्कत होने लगेगी, उससे ज्यादा भी दिक्कत देगी हमारे पास। ये एक उसकी हर एक मेटाबोलाइट की खासियत है कि उसका क्या कंसंट्रेशन हमारी बॉडी में रहेगा।
While that of hormones would be nanogram. Hormones nanogram में चाहिए होते, बहुत कम, थोड़ा सा हार्मोन निकला है तो बहुत दिक्कत हो जाती है। The most important fact of biological system is that all living organism exist in a steady state. सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकल सिस्टम का जो सबसे बड़ा फैक्ट क्या है, all living organism exist in a steady state characterized by concentration of each of the biomolecule. Steady state का क्या मतलब है, समझो बात को। यहाँ पर स्टेडी स्टेट का मतलब होता है जितना है उतना ही रहना। तो क्या हमारी बॉडी में ये जो शुगर लेवल है, मान लो, मान लेते हैं 5.5 है, आज नापा 5.5, चार दिन बाद नापा 5.5, तो क्या 5.5 वही वाला शुगर है? तो आंसर है कंसंट्रेशन तो उतना बना हुआ है, that is your steady state, but 5.5 पिछली बार वाला नहीं है, वो वाला शुगर तो आगे इस्तेमाल हो गया होगा, जो हमने और खाया है खाना आना, उससे शुगर वो आ गया होगा, है ना। तो कंसंट्रेशन का स्टेडी स्टेट रहना जरूरी है, यानी कि इसी रेंज में रहेगी वो, ठीक है ना। Okay, these biomolecules are in metabolic flux. Flux का मतलब क्या होता है? फ्लक्स में दो बातें आती हैं, एक होती है इनफ्लक्स, एक होता है आउटफ्लक्स। इनफ्लक्स मतलब कोई चीज अंदर आना, आउटफ्लक्स मतलब कोई चीज बाहर जाना। तो कह रहा है these biomolecules are in metabolic flux, है ना, रिएक्शन, मेटाबॉलिक मतलब जो रिएक्शन हो रही है उनका फ्लक्स अंदर भी आएँगी और बाहर भी जाती हैं, जितना बनेंगी उतना खर्च भी होती हैं। एनी केमिकल और physical process moves spontaneously to equilibrium. कोई भी जो केमिकल प्रोसेस है वो अपने आप कहां पहुंच जाती है, इक्विलिब्रियम में पहुंच जाती है, है ना। कहने का क्या मतलब है, एक टाइम के बाद ए से बी बन रहा होगा और थोड़ी देर बाद बी से क्या बनने लगेगा, ए बनने लगेगा। तो जितना बी बनेगा उतना ही ए, एक टाइम के बाद ए अगर आगे बढ़ेगा बी बनाएगा तो बी वापस से ए बना देगा, तो इक्विलिब्रियम आ जाता है। The steady state is a non equilibrium state. Steady state क्या है, नॉन इक्विलिब्रियम। अब देखो यहां पर ये जो इक्विलिब्रियम का कॉन्सेप्ट है ये केमिस्ट्री में तुम लोगों ने पढ़ा होगा क्लास इलेवेंथ में, बट यहां इक्विलिब्रियम से कहने का क्या मतलब है, यहां इक्विलिब्रियम से कहने का मतलब है ए अगर 2 ग्राम है तो ए से बी बन रहा है, ये हो गया 1.5 ग्राम, है ना। सी से वापस ए बन गया, वापस से हो गया 2 ग्राम। तो ये 2 से लगातार 2 बना हुआ है ना, 2 1.5 2, ये जो उसी रेंज में घूम रहा है, ये इक्विलिब्रियम वाली बात हो रही है यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या बोल रहा है, वन शुड कहाँ गए, रिमेम्बर, हाँ, the steady state is a non equilibrium state. जो स्टेडी स्टेट है वो नॉन इक्विलिब्रियम स्टेट है, ऐसा नहीं कि आपस में इक्विलिब्रियम बना लिया है, उसका कंसंट्रेशन की बात हो रही है यहाँ पर। One should remember from physics that system at equilibrium can not perform work. हमको पता है जब कोई सिस्टम इक्विलिब्रियम पे हो जाएगा तो वो वर्क परफॉर्म नहीं करेगा, इसीलिए यहां पर एक बात बोल दी गई है, स्टेडी स्टेट जो है इज अ नॉन इक्विलिब्रियम है, ठीक है, okay.
फिजिक्स की बात समझा दी इसने। As living organism work continuously, living organism लगातार काम करते रहते हैं, they can not afford to reach equilibrium. वो अफोर्ड नहीं कर सकते कि इक्विलिब्रियम आ जाए। इक्विलिब्रियम आ गया तो ठप पड़ गया मामला। इक्विलिब्रियम मतलब सारी चीजें बंद, अल्टीमेटली डेथ, ठीक है ना। Hence the living state is a, जो लिविंग स्टेट है वो क्या है, नॉन इक्विलिब्रियम स्टेडी स्टेट है, यानी कि इक्विलिब्रियम नहीं आएगा बट ये टू ग्राम है तो टू ग्राम बना रहेगा, ये हम कह सकते हैं स्टेडी स्टेट आ गया, ठीक है ना। To be able to perform work, है ना। तो लिविंग स्टेट की डेफिनेशन क्या हो जाती है, नॉन इक्विलिब्रियम स्टेडी स्टेट। यहां पर हमको खास ध्यान रखना है कि ये अमाउंट और कंसंट्रेशन की बात कर रहा है, क्लियर है। Living process is a constant effort to prevent falling into equilibrium. Living process जो है, यानी लगातार जो रिएक्शंस हो रही हैं, ये एक एफर्ट है, एक कोशिश है कि हम कहीं इक्विलिब्रियम में ना चले जाएं। इक्विलिब्रियम में चले गए तो कहानी क्या हो जाएगी, खत्म हो जाएगी, वो चीज वहीं के वहीं रुक जाएगी, ठीक है। This is achieved by energy input. ये कैसे होता है कि हम इक्विलिब्रियम में ना जाए, एनर्जी का इनपुट होना, इनपुट होता रहता है, ठीक है। Metabolism provides a mechanism for the production of energy. Metabolism provide कराता है mechanism for production of energy. Energy कहां से आएगी, कह रहा है इक्विलिब्रियम नहीं आएगा अगर हम लगातार एनर्जी का इनपुट करते रहें। एनर्जी आएगी कहां से, मेटाबॉलिज्म से। Metabolism provides a mechanism for the production of energy, hence इसीलिए the living state and metabolism are synonymous. Living state और मेटाबॉलिज्म क्या है, आपस में सिनोनिमस है। अगर कोई चीज जिंदा है मतलब उसके अंदर मेटाबॉलिज्म हो रही है। Without metabolism there can not be a living state, कोई जिंदा नहीं रह सकता है। बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट हेडिंग एंजाइम है, इसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में लेंगे, लास्ट टॉपिक है ये। तो ये हमारे पास यहां तक के टॉपिक हमने कवर कर दिए हैं। इसको अच्छे से इनमें से जहां जहां समझने में दिक्कत आ रही है उसको हिंदी में लिख लिख करके प्रैक्टिस करना है कि इसका मतलब ये है, इसका मतलब ये है। एक बार ये NCERT समझ में आ गई तो ये हलवा हो जाती है बायो में, फिर मेन काम रह जाता है उसको बार बार रिवाइज करना। क्लियर है? तो तुमको क्या करना है, केवल समझ करके पॉइंट्स बना बनाना चाहते हो तो पॉइंट्स बना लो, उसको बार बार क्या करना है, रिवाइज करना है। रिवीजन, रिवीजन करोगे तो ही ये याद होंगी चीजें, अदरवाइज याद नहीं होंगी। समझ में बेशक आ जाएंगी, याद नहीं होंगी जब तक रिवीजन नहीं करोगे। तो क्या करोगे, रिवाइज करोगे, रिवीजन करोगे। All the best.